नमस्कार प्यारे साथियों। साथियों, हम चर्चा कर रहे थे राजनीतिक संस्कृति पर। राजनीतिक संस्कृति के संबंध में कुछ चर्चा हमने इससे पहले वाली क्लास में की, जिसमें राजनीतिक संस्कृति क्या है, राजनीतिक संस्कृति की विभिन्न परिभाषाएं, राजनीतिक संस्कृति के स्तर, राजनीतिक संस्कृति की विशेषताएं, राजनीतिक संस्कृति के निर्धारक तत्व और विभिन्न विद्वानों के अनुसार राजनीतिक संस्कृति के प्रकार आदि पे चर्चा हमने इससे पहले वाले क्लास में कर ली थी। Political culture या राजनीतिक संस्कृति के संबंध में चर्चा को हम आगे बढ़ाते हैं और आज की क्लास में ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। श्रवण गुड इवनिंग। राजनीतिक संस्कृति के विभिन्न रूप, राजनीतिक संस्कृति के विभिन्न रूप। कल्पना गुड इवनिंग। देखो, आमंड और वर्बा ने लोगों की सहभागिता व अलगाव के आधार पर, अर्थात लोगों की राजनीतिक व्यवस्था के अंतर्गत कितनी सहभागिता है या फिर अलगाव है, इस आधार पर, और राज्य व्यवस्था के स्थायित्व और अस्थायित्व में संस्कृति की भूमिका के आधार पर राजनीतिक संस्कृति के तीन रूप बताए हैं या राजनीतिक संस्कृति को तीन भागों में बांटा है। तो आमंड और सिडनी वर्बा, इन दोनों ने एक तो लोगों की राज्य व्यवस्था के अंतर्गत सहभागिता व अलगाव के आधार पर, और दूसरा राज्य व्यवस्था के स्थायित्व या अस्थायित्व में संस्कृति की भूमिका क्या है, इस आधार पर राजनीतिक संस्कृति के तीन रूप बताए हैं। इन तीन रूपों की हम बात करें तो संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति पहला रूप, दूसरा रूप बताया है अधीनस्थ या प्रजा भावी राजनीतिक संस्कृति, और तीसरा बताया है सहभागी राजनीतिक संस्कृति। आमंड और सिडनी वर्बा ने तीन तरह की राजनीतिक संस्कृति बताई है, संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति, अधीनस्थ या प्रजा भावी राजनीतिक संस्कृति, और तीसरी सहभागी राजनीतिक संस्कृति। सहभागी राजनीतिक संस्कृति। और राजनीतिक संस्कृतियों का एक ये जो विभाजन है, एक आदर्श विभाजन भी माना जाता है, आदर्श विभाजन भी ये माना जाता है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति की। देखो, जो संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति होती है, इस संस्कृति में नागरिकों को अपने समाज की राजनीतिक संस्थाओं का, अपने समाज की राजनीतिक प्रक्रियाओं का और अपने समाज की राजनीतिक गतिविधियों का के बारे में कोई जानकारी नहीं होती है या बहुत कम होती है। साथ ही इनमें नागरिकों की बहुत कम अभिरुचि होती है या फिर होती ही नहीं है। तो संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति के अंतर्गत जो नागरिक हैं वो अपने समाज की राजनीतिक संस्थाओं, प्रक्रियाओं और गतिविधियों में अभिरुचि नहीं रखते हैं या नहीं होती है, और अभिरुचि होती भी है तो बहुत ही कम मात्रा में होती है। इस संस्कृति में नागरिकता की भावना का भाव होता है, यानी इस नागरिक संस्कृति के अंतर्गत, यानी संकीर्ण जो राजनीतिक संस्कृति है इसके अंतर्गत नागरिकों में नागरिकता की भावना का अभाव पाया जाता है। यानी नागरिक हैं वो राज्य व्यवस्था से बिल्कुल अलग थलग से रहते हैं, उनको राज्य व्यवस्था की गतिविधियां, प्रक्रियाओं आदि में कोई रुचि होती ही नहीं है। इस संस्कृति में लोग हैं वो राष्ट्र के बजाय स्थानीयता से पहचान रखते हैं, क्षेत्रीयता या स्थानीयता से पहचान रखते हैं, यानी वो अपने आसपास के क्षेत्र तक सीमित होते हैं, अपने परिवार, अपने कबीले तक सीमित होते हैं या अपने छोटे से गांव तक वो सीमित होते हैं, उसी से अपनी पहचान रखते हैं। राष्ट्रीयता की से जुड़ाव उनका नहीं होता है, अर्थात राष्ट्र की भावना का अभाव उनमें होता है। व्यक्ति अपने गांव या कबीले के बाहर किसी भी बड़ी राजनीतिक प्रणाली के अस्तित्व की कोई जानकारी नहीं रखता है। यानी व्यक्ति इस तरह की संस्कृति, यानी जो संकुचित राजनीतिक संस्कृति है, इस संस्कृति के जो व्यक्ति हैं वो केवल अपने गांव और कबीले तक को जानते हैं। अपने गांव और कबीले के बाद भी कोई बड़ी राजनीतिक प्रणाली होगी इस बात की जानकारी उनको होती ही नहीं है, या फिर होती भी है तो थोड़ी बहुत मामूली जानकारी होती है। साथ इसमें समाज के विशेष अंगों के लिए विशेष भूमिकाएं नियत नियत नहीं होती हैं, यानी अलग अलग कार्यों के लिए अलग अलग संस्थाएं इसमें नहीं होती हैं। एक ही अंग है वो समाज राजनीतिक व्यवस्था के विभिन्न कार्य करता है, अर्थात इसमें भूमिका विभिन्नीकरण या संरचनात्मक विभिन्नीकरण नहीं पाया जाता है। भूमिका विभिन्नीकरण या संरचनात्मक विभेदीकरण कह दें या संरचनात्मक विभिन्नीकरण कह दें, है ना, विभिन्नीकरण और विभेदीकरण एक ही शब्द है। भूमिका विभिन्नीकरण या संरचनात्मक विभिन्नीकरण या विभेदीकरण इस तरह की राजनीतिक व्यवस्था में नहीं पाया जाता है। और इसका मतलब क्या हुआ कि अलग अलग कार्यों के लिए अलग अलग संस्थाएं या अलग अलग अंग नहीं पाए जाते हैं। जो संकीर्ण राजनीतिक प्रणाली होती है इसमें परिवर्तन की आशा नहीं होती है। तो संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति के अंतर्गत जो राज व्यवस्था या राजनीतिक प्रणाली या सिस्टम है उसमें परिवर्तन की आशा नहीं होती है, अर्थात इसमें गत्यात्मकता का या गतिशीलता का अभाव होता है, इसमें स्थिरता होती है, यानी बनी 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 बनाई जो व्यवस्था है उसको बनाए रखने पर ही जोर इसमें दिया जाता है। व्यक्ति की समाज के भीतर राजनीतिक भूमिका नहीं होती है। तो संकीर्ण जो राजनीतिक संस्कृति है, इस तरह की संस्कृतियों में व्यक्ति के समाज के अंदर भी कोई विशेष भूमिका नहीं होती है। इसके उदाहरणों की बात करें तो भूटान, अफगानिस्तान, अरब, युगांडा आदि देशों की जो राजनीतिक संस्कृति है वो संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति के अंतर्गत आती है। तो भूटान, अफगानिस्तान, अरब देश, युगांडा, इनकी राजनीतिक संस्कृति को हम किसके अंतर्गत रख सकते हैं? संकीर्ण राजनीतिक संस्कृति के अंतर्गत रख सकते हैं। दूसरी तरह की जो राजनीतिक संस्कृति बताई है वो बताई है अधीनस्थ या प्रजाभावी राजनीतिक संस्कृति, सब्जेक्ट Political Culture. अधीनस्थ या प्रजाभावी राजनीतिक संस्कृति या सब्जेक्ट Political Culture. इस तरह की राजनीतिक संस्कृति की हम बात करें तो इस तरह की राजनीतिक संस्कृति में जो नागरिक हैं वो सामान्य राजनीतिक प्रणाली या राजनीतिक व्यवस्था, वह प्रणाली को हम व्यवस्था भी कह सकते हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। पॉलिटिकल सिस्टम, हिंदी में राज्य व्यवस्था, राजनीतिक व्यवस्था या राजनीतिक प्रणाली एक ही चीज है। तो इस तरह की संस्कृति में नागरिक हैं वो राज्य व्यवस्था, राज्य व्यवस्था की नीतियों, निर्णय, नियम और संस्थाओं के प्रति सजग तो रहते हैं, परंतु राजनीति में उनकी सक्रिय भूमिका या सहभागिता नहीं होती है। तो जो अधीनस्थ या प्रजाभावी राजनीतिक संस्कृति है या सब्जेक्ट Political Culture है, इसमें जो नागरिक हैं वो अपनी राज्य व्यवस्था के प्रति, राज्य व्यवस्था के नीति, नियम, निर्णय और संस्थाओं के प्रति सजग रहते हैं, अर्थात जानकारी रखते हैं, परंतु राजनीति में उनकी भागीदारी नहीं होती है, भूमिका नहीं होती है, सक्रिय भागीदारी या सक्रिय भूमिका नहीं होती है। यानी यहाँ के जो लोग हैं, यानी प्रजाभावी संस्कृति के जो लोग हैं, उनको राजनीतिक संस्कृति का तो ज्ञान होता है लेकिन सहभागिता नहीं होती। संस्कृति का ज्ञान है लेकिन सहभागिता नहीं है, सहभागिता का अभाव है। उदाहरण की बात करें तो पूर्व उपनिवेश नाइजीरिया, चीन आदि, यानी पूर्व उपनिवेश जो नाइजीरिया, पूर्व उपनिवेश जो चीन था, उसमें इस तरह की संस्कृति देखने को मिलती थी है। तीसरी तरह की जो राजनीतिक संस्कृति बताई है वो बताई है सहभागी राजनीतिक संस्कृति, पार्टिसिपेट Political Culture.
इस तरह की संस्कृति में नागरिक हैं वो अपने समाज की राजनीतिक संस्थाओं, प्रक्रियाओं और गतिविधियों के प्रति अत्यंत सजग रहते हैं या अत्यंत जानकारी रखते हैं या अत्यंत सजग रहते हैं, और सजग रहने के साथ साथ राजनीतिक प्रक्रिया में सक्रिय भूमिका भी निभाते हैं, अर्थात सहभागिता भी होती है। जहां अधीनस्थ में सहभागिता नहीं थी, सजगता तो थी, लेकिन सहभागी जो राजनीतिक संस्कृति है इसमें सजगता भी है और सहभागिता भी है, दोनों चीजें हैं। नागरिक अपनी राजनीतिक संस्थाओं, राज्य व्यवस्था, प्रक्रियाओं, गतिविधियों के प्रति सजग भी हैं और साथ ही साथ राजनीति में सक्रिय भूमिका भी निभा रहे हैं, अर्थात भागीदारी भी निभा रहे हैं। अर्थात यहाँ के जो लोग हैं उनको राजनीतिक संस्कृति का भी ज्ञान है और सहभागिता भी है, जबकि प्रजाभावी में राजनीतिक संस्कृति का तो ज्ञान था लेकिन सहभागिता नहीं थी। यहाँ दोनों चीजें हैं। और जो उदारवादी विकसित देश हैं उनमें सहभागी संस्कृति पाई जाती है। तो उदारवादी विकसित देशों में सहभागी संस्कृति देखने को मिलती है और यहाँ तार्किक सक्रियतावाद होता है, भावनात्मक नहीं होता है। यानी यहाँ प्रत्येक कार्य को तर्क से देखा जाता है, भावना से नहीं देखा जाता है, जांचा जाता है, परखा जाता है, तर्क पे उसको लिया जाता है, तर्क के आधार पर ही उसको सही गलत ठहराया जाता है। इस तीन तरह की राजनीतिक संस्कृति की बात की है सिडनी वर्बा और आमंड ने। लोगों की राजनीतिक व्यवस्था में सहभागिता और अलगाव के आधार पर और राज्य व्यवस्था के स्थायित्व और अस्थायित्व में संस्कृति की भूमिका के आधार पर। संकुचित राजनीतिक संस्कृति, प्रजाभावी या अधीनस्थ राजनीतिक संस्कृति और सहभागी राजनीतिक संस्कृति। और ये जो वर्गीकरण है ये राजनीतिक संस्कृति का एक आदर्श वर्गीकरण है या सामान्य वर्गीकरण भी इसको कह दिया जाता है। अब कुछ राजनीतिक संस्कृति से संबंधित अवधारणाएं हैं, कंसेप्ट हैं जो सीधे सीधे पूछ लिए जाते हैं। जैसे कि नागरिक संस्कृति पूछ लिया जाएगा कि नागरिक संस्कृति की अवधारणा किससे जुड़ी हुई है, इस तरह के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं यहाँ से। अनिल राधे राधे। एक कंसेप्ट है नागरिक संस्कृति का। नागरिक संस्कृति, देखो नागरिक संस्कृति की जो अवधारणा है ये आमंड और सिडनी वर्बा की है। आमंड और सिडनी वर्बा ने नागरिक संस्कृति या शालीन संस्कृति की अवधारणा दी है। तो नागरिक संस्कृति को शालीन संस्कृति भी कहा जाता है, शालीन संस्कृति भी कहा जाता है। और ये अवधारणा आमंड की व सिडनी वर्बा की। सीधा यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है।
देखो, नागरिक संस्कृति के अंतर्गत अभी जो हमने तीन तरह की संस्कृतियां पढ़ी है ना, संस्कृ संकीर्ण, प्रजाभावी और सहभागी, इन तीनों संस्कृतियों का मिश्रण इसमें पाया जाता है। नागरिक संस्कृति के अंतर्गत संकीर्ण संस्कृति, अधीन संस्कृति और सहभागी राजनीतिक संस्कृति के मिले जुले लक्षण एक विशेष प्रतिमान के रूप में पाए जाते हैं। आमंड और सिडनी वर्बा के अनुसार ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका की जो संस्कृति है वो नागरिक शर्तों की नागरिक संस्कृति की शर्तें पूरी करती है। तो एक तो ब्रिटेन, यूके और दूसरा यूएसए, इन देशों की जो संस्कृति है वो नागरिक संस्कृति की शर्तें पूरी करती है। यानी इन देशों में जो संस्कृति पाई जाती है वो तीनों तरह की संस्कृतियों का मिश्रण होता है, जिसमें संकुचित भी है, अधीनस्थ भी है और सहभागी भी होती है। और इन देशों में लोकतंत्र की स्थिरता का भी यही रहस्य है। तो यूके और यूएसए में जो सालों साल से लोकतंत्र स्थायी बना हुआ है उसकी स्थिरता का रहस्य भी क्या है? नागरिक संस्कृति। तो इनमें लोकतांत्रिक स्थिरता का रहस्य भी सिडनी वर्बा और आमंड के अनुसार क्या है? नागरिक संस्कृति। और सबसे श्रेष्ठ संस्कृति की हम बात करें तो सबसे श्रेष्ठ संस्कृति भी नागरिक संस्कृति को ही माना जाता है। नागरिक संस्कृति के दो प्रमुख तत्व माने जाते हैं। नागरिक संस्कृति के दो प्रमुख तत्व माने जाते हैं, एक है कानून का शासन, दूसरा है कानून के प्रति सम्मान। कानून का शासन और कानून के प्रति सम्मान, ये नागरिक संस्कृति के दो प्रमुख तत्व माने जाते हैं। देखो, अरेंज लिज फोर्ट ने नीदरलैंड की संस्कृति को नागरिक संस्कृति माना है। आमंड और सिडनी वर्बा की बात करें तो इन्होंने यूके और यूएसए की संस्कृति को नागरिक संस्कृति माना है, जबकि अरेंज लिज फोर्ट की हम बात करें तो इन्होंने नीदरलैंड की संस्कृति को नागरिक संस्कृति माना है। Anil, UGC NET answer sheet से मैंने चेक किया, सत्ताईस फर्स्ट और सेकंड में सत्तावन हुई है, टोटल चौरासी। नेट हो सकता है, जेआरएफ तो होगा नहीं सर, हो नहीं पाएगा, नेट हो सकता है इसमें।
कैटेगरी क्या है आपकी अनिल? जनरल में तो ये दिक्कत आएगी, ओबीसी वगैरह कैटेगरी है तो हो सकता है इसमें। चलो, भूमिका संस्कृति, भूमिका संस्कृति, भूमिका संस्कृति का ये जो कंसेप्ट है ये भी आमंड और सिडनी वर्बा की अवधारणा है। नागरिक संस्कृति भी आमंड और सिडनी वर्बा की है, भूमिका संस्कृति की अवधारणा भी आमंड और सिडनी वर्बा की है। ओबीसी, ओबीसी में हो जाना चाहिए, नेट हो जाना चाहिए, सत्ताईस हाँ, हो जाना चाहिए। भूमिका संस्कृति है ये एक उप संस्कृति है, नागरिक संस्कृ राजनीतिक संस्कृति की एक उप संस्कृति है भूमिका संस्कृति। सीधा क्वेश्चन यहाँ से यही पूछ लिया जाता है कि भूमिका संस्कृति की एक अवधारणा किसकी है, आमंड और सिडनी वर्बा की अवधारणा है। और ये जो भूमिका संस्कृति है इसका संबंध है विजातीय संस्कृति वाले देशों से, इसका संबंध विजातीय संस्कृति वाले देशों से है। विजातीय संस्कृति का मतलब क्या होता है उसकी हम बात करें तो विजातीय देशों में विभिन्न अभिजनों के मूल्य और विश्वास अलग-अलग होते हैं। तो जो विजातीय संस्कृति वाले देश हैं उसमें अनेक अभिजन होते हैं, एलिट्स होते हैं, और ये जो एलिट्स होते हैं या अभिजन होते हैं इनके मूल्य विश्वास भी अलग-अलग होते हैं। यानी यहाँ कई तरह की संस्कृतियाँ होती हैं, इनकी संस्कृति में भी भिन्नता होती है। जो एलिट वर्ग है, अभिजन वर्ग है, उनकी संस्कृति में भी क्या होती है, भिन्नता होगी, क्योंकि मूल्य और विश्वास अलग है तो संस्कृति में भी भिन्नता होगी। तो ऐसे देशों की संस्कृति को भूमिका संस्कृति के अंतर्गत, तो भूमिका संस्कृति आमंड और सिडनी की अवधारणा उपसंस्कृति है, विजातीय संस्कृति वाले देशों में पाई जाती है। यहाँ विभिन्न अभिजनों के मूल्य विश्वास अलग अलग होते हैं, अर्थात इनकी ये जो अभिजन है, एलिट्स हैं, इनकी संस्कृति में भिन्नता होती है। एक सिद्धांत है लोकतांत्रिक संस्कृति का स्वान निद्रा सिद्धांत। लोकतांत्रिक संस्कृति का स्वान निद्रा सिद्धांत, sleeping dogs theory, sleeping dogs theory. सीधा क्वेश्चन यहाँ से यही बन जाएगा, स्लीपिंग डॉग थ्योरी है किसकी, है ना, इंग्लिश शब्द आएगा इसका हिंदी के बजाय, हिंदी भी आ सकता है लेकिन ज़्यादा संभावना रहेगी कि इसको ये शब्द दिया जाए, किसकी है? आमंड और सिडनी वर्बा की अवधारणा ये भी है। और ये जो इसमें समान निद्रा सिद्धांत जो नाम पड़ा है ना, ऐसी ही ये संस्कृति होती है। जैसे कि कुत्ता सोया हुआ है और एकदम से कोई खतरा उतरा महसूस करेगा तो वो अचानक से खड़ा होगा, भौंकेगा, इसी तरह का इसमें होता है। यानी इस तरह की संस्कृति में जब तक संकट नहीं आते हैं तब तक तो लोग सोते रहते हैं, उनका राजनीति की तरफ ध्यान ही नहीं जाता है। और जब संकट आते हैं तब जाके लोगों का ध्यान राजनीति की तरफ जाता है। और संयुक्त राज्य अमेरिका के संदर्भ में ये सिद्धांत है। यानी इसका अर्थ ये है कि अमेरिका वासियों ने घोटाले, युद्ध या आर्थिक संकट जब तक पैदा नहीं हुए तब तक राजनीति की तरफ ध्यान ही नहीं दिया। अमेरिका के जो लोग हैं वो समान निद्रा की नींद में हैं और जब तक अमेरिका में घोटाले नहीं हुए या युद्ध नहीं हुआ या कोई आर्थिक संकट पैदा नहीं हुआ तब तक लोग सोते रहे। जब संकट पैदा हुआ तब उन्होंने राजनीति की तरफ ध्यान दिया। अर्थात ये आमंड और सिडनी वर्बा ने लोकतांत्रिक संस्कृति के स्लीपिंग डॉग्स का सुझाव दिया है और इसका अर्थ ये हो जाएगा कि लोगों की कम भागीदारी और सरकार के साथ व्यापक संतुष्टि, यानी सरकार में लोगों की कम भागीदारी और सरकार के साथ व्यापक संतुष्टि का प्रदर्शन करना, अर्थात लोग ये दिखाते हैं कि वो सरकार के साथ संतुष्ट हैं। जब तक संकट नहीं आएंगे तब तक वो पूरी तरह से निष्क्रिय रहेंगे, जब संकट आएंगे तब उनका ध्यान राजनीति की तरफ जाएगा। तो कम भागीदारी और सरकार के साथ व्यापक संतुष्टि इसकी विशेषता है स्लीपिंग डॉग थ्योरी की। यानी ये जो सिद्धांत है ये अलगाव और अंतर्निहित नुकसान को दिखाता है, राजनीति के प्रति लोगों का अलगाव दिखाता है और अंतर्निहित नुकसान को प्रदर्शित करता है। एक है <coughs> मेल्टिंग पॉट थ्योरी या पिघलाने वाला बर्तन थ्योरी, मेल्टिंग पॉट, इसको ऐसे ही लिख दिया जाएगा। तो ये जो मेल्टिंग पॉट की अवधारणा है ये संयुक्त राज्य अमेरिका की संस्कृति से संबंधित है, यूएसए की संस्कृति से संबंधित है। यानी इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि एक बर्तन है जो इसमें धातु पिघलाने वाला बर्तन है, तो उसमें जो भी हम धातु डालेंगे वो सारी पिघल जाएगी और सारी क्या हो जाएंगी, मिक्स हो जाएंगी। सभी धातु उस बर्तन में जो भी धातु डलेगी वो पिघल के क्या हो जाएगी, मिक्स हो जाएगी। तो ऐसा ही अमेरिका की संस्कृति के संदर्भ में है। यानी अमेरिका की संस्कृति में जो आने वाले प्रवासियों की संस्कृति है वो समाहित हो जाती है, उसका अलग से प्रभाव नहीं होता है, बल्कि वो अमेरिका की संस्कृति में ही मिल जाती है। यानी अमेरिका की संस्कृति आन, आने वाले प्रवासियों की सभी संस्कृतियों को अपने अंदर क्या कर लेती है, समेट लेती है।
तो इसका अर्थ है कि यूएसए की संस्कृति यहाँ आने वाले प्रिया प्रवासियों की सांस्कृतिक विविधता को अपने अंदर समेट लेती है और दूसरी संस्कृति है वो अपनी अलग पहचान खोकर यूएसए की संस्कृति में समाहित हो जाती है। यानी अमेरिका या संयुक्त राज्य अमेरिका में सांस्कृतिक विविधता नहीं पाई जाती है, सांस्कृतिक विविधता नहीं पाई जाती है। अर्थात उस अमेरिका की जो संस्कृति है पिघलाने वाले बर्तन जैसी है, उसमें सभी क्या हो जाते हैं, आके मिक्स हो जाते हैं, विविधता नहीं होती है। एक थ्योरी है salad bowl theory, salad bowl theory या सलाद का कटोरा। और ये जो थ्योरी है ये यूके की संस्कृति से संबंधित है। ये थ्योरी यूके की संस्कृति से संबंधित है, यूनाइटेड किंगडम या ब्रिटेन की संस्कृति से संबंधित है। यानी जो सलाद का बर्तन है उसमें अलग अलग चीज़ों की सलाद है, तो वो अलग अलग ही दिखेंगे। सलाद में जितने भी चीज़ों की सलाद है, फल की है या फिर सब्जियों की जो भी सलाद है, तो वो अलग अलग दिखेगी, वो मिक्स नहीं होगी। तो ऐसा ही यूके में होता है। यानी यूके में सांस्कृतिक विविधता देखने को मिलती है, सांस्कृतिक विविधता पाई जाती है। अर्थात इस संस्कृति में सांस्कृतिक विविधता बनी रहती है, अर्थात इसमें आने वाली जो नई संस्कृति है उसकी पहचान भी बनी रहती है। यूएसए की तरह नई संस्कृति की पहचान समाप्त नहीं होती है। सभी तरह की जो जितनी भी इसमें संस्कृति आएंगी उनकी सबकी अपनी अपनी अलग पहचान होगी, सांस्कृतिक विविधता यहाँ होगी। इस तरह की संस्कृति को सामासिक संस्कृति भी कहा जाता है, इस तरह की संस्कृति को मोज़ेक संस्कृति भी कहा जाता है। तो दो तरह के नाम हो गए सलाद बाउल संस्कृति के, सामासिक संस्कृति <coughs> और मोज़ेक संस्कृति। और भारत की संस्कृति भी ऐसी ही है। तो भारत की संस्कृति भी सलाद बोल बाउल के अंतर्गत आएगी या सामासिक संस्कृति या मोज़ेक संस्कृति के अंतर्गत आएगी। यानी भारत में भी भारत की संस्कृति भी सलाद बाउल या सामासिक या मोज़ेक संस्कृति के अंतर्गत आएगी। यहाँ भी सांस्कृतिक विविधता होगी। ये सभी आमंड और वर्बा की हैं। नहीं, जो मैं आमंड और वर्बा की थी वो तो मैंने बता दिया था। ये तो मतलब ये किसी व्यक्ति विशेष के लिए नहीं है, ये सलाद बाउल की थ्योरी है, ये यूके की संस्कृति से संबंधित है, ये किसी विद्वान की दी हुई संस्कृति शब्दावली नहीं है। इसी तरह ये जो मेल्टिंग पॉट है ये यूएसए की संस्कृति से संबंधित है, ये भी किसी विद्वान से जुड़ी हुई नहीं है ना।
बाकी उसके पहले हमने जो देखा था वो आमंड और सिडनी वर्बा की थी, जैसे कि समान निद्रा वाला, समान निद्रा की theory, sleeping dog theory Almond Verba की थी, नागरिक संस्कृति आमंड वर्बा और भूमिका संस्कृति आमंड और वर्बा, ठीक है ना। तो मेल्टिंग पॉट के साथ हम सिडनी वर्बा को नहीं जोड़ेंगे, ये यूएसए की संस्कृति से रिलेटेड है। फ्लैट बाउल ये यूके की संस्कृति से रिलेटेड है, भारत की संस्कृति भी इसके अंतर्गत हम रख सकते हैं। एक होती है एकलवादी संस्कृति, एकलवादी, हाँ ये स्टेट की है, राज्य की है, एकलवादी संस्कृति। तो एकलवादी संस्कृति में किसी एक संस्कृति के द्वारा अन्य संस्कृतियों पर प्रभुत्व स्थापित किया जाता है। किसी एक संस्कृति के द्वारा अन्य जो संस्कृतियां हैं उन पर प्रभुत्व स्थापित किया जाता है, जैसे कि इजराइल सऊदी अरब की संस्कृति से संबंधित, इजराइल और सऊदी अरब की संस्कृति से संबंधित है, जिसमें एक विशेष संस्कृति के द्वारा अन्य सभी संस्कृतियों पर प्रभुत्व स्थापित किया जाता है। तो ये होती है एकलवादी संस्कृति। एक है अराजकता की संस्कृति, अराजकता की संस्कृति, और ये जो अवधारणा है ये अलेक्जेंडर वेंट की है, अलेक्जेंडर वेंट की है अराजकता की संस्कृति। और ये अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के संदर्भ में ये अवधारणा दी गई है अलेक्जेंडर वेंट के द्वारा। यानी अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में राज्य व्यवस्था को या नियमों को, नीतियों को निर्णय करने वाला कोई एक संगठन नहीं होता है। जिस तरह किसी राज्य नीतिक व्यवस्था के अंतर्गत तो संगठन होता है सरकार, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में कोई अंतर्राष्ट्रीय सरकार नहीं होती है, अर्थात अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में अराजकता की स्थिति होती। जहां राज्य नहीं होगा तो वहां अराजकता की स्थिति माना जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय राजनीति के अंतर्गत राज्य नहीं है, कोई भी अंतर्राष्ट्रीय राज्य नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय राज्य व्यवस्था नहीं है, तो उसके संदर्भ में इन्होंने अराजकता की संस्कृति की अवधारणा दी है अलेक्जेंडर वेंट ने। एक है लोकतंत्रीय राजनीतिक संस्कृति, लोकतंत्रीय राजनीतिक संस्कृति, ये अवधारणा ब्रियन बेरी की है, ये अवधारणा है ब्रियन बेरी की, है ना। ये नाम अच्छे से याद कर लेना, सीधे सीधे पूछ लिया जाएगा, इसमें ये, मैं ये नहीं पूछा जाएगा कि ये है किसकी, ये है क्या, बल्कि ये पूछ लिया जाएगा कि अवधारणा किससे जुड़ी हुई है। मैच वाले क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे, एक तरफ अवधारणा होगी, एक तरफ उससे संबंधित विद्वान होगा, है ना, किसी भी तरह से पूछा जा सकता है। तो लोकतंत्रीय राजनीतिक संस्कृति की अवधारणा ब्रियन बेरी की है। ब्रियन बेरी ने यह अवधारणा अपनी कृति सोशियोलॉजिस्ट, इकोनॉमिस्ट एंड डेमोक्रेसी 1978 के में दी है। ब्रियन बेरी ने लोकतंत्रीय राजनीतिक संस्कृति की अवधारणा अपनी कृति सोशियोलॉजिस्ट, इकोनॉमिस्ट एंड डेमोक्रेसी।
उन्नीस सौ अठहत्तर में दी है और इसके अंतर्गत यह तर्क दिया है कि लोकतंत्रीय राजनीतिक संस्कृति है वो लोकतंत्रीय संस्थाओं के अंतर्गत रहने से आती है। इस अवधारणा में ये तर्क दिया गया है कि जो लोकतंत्रीय राजनीतिक संस्कृति है वो लोकतंत्रीय संस्थाओं के अंतर्गत रहने से आती है। ब्रियन बेरी की ये अवधारणा है। एक अवधारणा है सामाजिक पूंजी, सोशल कैपिटल की अवधारणा। ये रॉबर्ट पुटनम की अवधारणा है। रॉबर्ट पुटनम की अवधारणा है सोशल कैपिटल या सामाजिक। सीधे सीधे यहाँ से बन जाएंगे। रॉबर्ट सोशल पूंजी की अवधारणा किससे रिलेटेड है? रॉबर्ट पुटनम। सीधा यहीं से क्वेश्चन बन जाता है। पुस्तक पुस्तक याद रह जाए तो ठीक है, ना भी रहे तो कोई दिक्कत नहीं है। Bowling Alone the Collapse and Revival American Community 2000 की कृति है ये। एक है मेकिंग डेमोक्रेसी वर्क, ये उन्नीस सौ तिरानवे की प्रकाशित कृति है। एक है अमेरिकन ग्रेस 2010 की कृति है। याद रह जाए तो ठीक है, बाकी अवधारणा याद रख लेना। देखो, सामाजिक पूंजी की जो अवधारणा थी ये 1970 के दशक के आसपास पैदा हुई और ये सामाजिक और सांस्कृतिक कारकों को उजागर करने के लिए विकसित की गई थी। सामाजिक पूंजी की जो अवधारणा थी ये 1970 के दशक में विकसित होती है और सामाजिक और सांस्कृतिक कारकों को उजागर करने के लिए विकसित हुई थी। अर्थात एक राज्य व्यवस्था के अंतर्गत सामाजिक और सांस्कृतिक कारकों का क्या प्रभाव रहता है, राज्य व्यवस्था को सामाजिक और सांस्कृतिक कारक किस तरह से प्रभावित करते हैं, इनको उजागर करने के लिए सामाजिक पूंजी की अवधारणा आती है 1970 के दशक के आसपास। इस शब्द का प्रयोग सामाजिक जुड़ाव को दर्शाने के लिए किया जाता है। यानी जो सामाजिक पूंजी शब्द या सोशल कैपिटल शब्द का जो प्रयोग किया जाता है वो सामाजिक जुड़ाव को दर्शाने के लिए किया जाता है। यानी लोगों का समाज से जुड़ाव, एक राज्य व्यवस्था के अंतर्गत लोगों का समाज से जुड़ाव कितना है उसको दर्शाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। हम इसको नागरिक जुड़ाव भी कह सकते हैं, सामाजिक जुड़ाव, या इसको हम नागरिक जुड़ाव भी कह सकते हैं। यानी सामाजिक पूंजी है ये सामाजिक जुड़ाव या नागरिक नागरिक जुड़ाव को बढ़ाती है। लेकिन यदि शिक्षा में तनाव पैदा हो जाता है, अर्थात शिक्षा में कमी आ जाती है या फिर सक्रिय नागरिकता में तनाव पैदा हो जाता है, तो ऐसी स्थिति में सामाजिक पूंजी घट जाती है। सामाजिक पूंजी घट जाती है, इसका मतलब नागरिक जुड़ाव क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, या सामाजिक जुड़ाव भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। लोगों का समाज से जुड़ाव क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। यदि शिक्षा में तनाव पैदा होता है, सक्रिय नागरिकता में तनाव पैदा होता है।
सामाजिक पूंजी में गिरावट, ये अवधारणा है रॉबर्ट पुटनम की। सामाजिक पूंजी में गिरावट, declining of social capital, English शब्द भी इसका याद रखिएगा आप, डिक्लाइनिंग ऑफ सोशल कैपिटल। यह अवधारणा है रॉबर्ट पुटनम की, और रॉबर्ट पुटनम ने अपने लेख bowling alone American decline social capital उन्नीस सौ पचानवे में ये अवधारणा दी। रॉबर्ट पुटनम ने उन्नीस सौ पचानवे में अपने लेख bowling alone American decline social capital उन्नीस सौ पचानवे में ये अवधारणा दी थी। और इसमें ये कहा गया कि संयुक्त राज्य अमेरिका में घटती सामाजिक पूंजी की ओर ध्यान देना चाहिए। यानी इस लेख में इन्होंने, रॉबर्ट पुटनम ने संयुक्त राज्य अमेरिका में जो सामाजिक पूंजी घट रही थी उसकी ओर ध्यान आकर्षित किया और साथ में ये भी तर्क दिया कि अन्य औद्योगिक देशों के द्वारा अमेरिकी रुझानों की पालन करने की संभावना है। यानी जिस तरह अमेरिका में सामाजिक पूंजी में घटाव देखने को मिला है, नागरिक जुड़ाव में कमी देखने को मिली है, सामाजिक जुड़ाव में कमी देखने को मिली है, उस तरह के रुझान अन्य औद्योगिक देशों में भी देखने को मिल सकते हैं, ये कहा रॉबर्ट पुटनम। रॉबर्ट पुटनम ने नागरिक जुड़ाव में गिरावट को या सामाजिक पूंजी में घटाव को या गिरावट को उपभोक्ता पूंजीवाद की विजय और भौतिकतावादी और व्यक्तिवादी मूल्यों के प्रसार से समझाया है। यानी सामाजिक पूंजी में घटाव या गिरावट इसलिए आई है कि उपभोक्ता पूंजीवाद की विजय हुई है, उपभोक्ता पूंजीवाद की विजय हुई है। यानी लोगों, ये जो पूंजीवाद है इसमें उपभोक्ता संस्कृति पर सबसे ज़्यादा बल होता है। प्रत्येक व्यक्ति ज़्यादा से ज़्यादा उपभोग करना चाहता है। उपभोक्तावाद में वृद्धि से सामाजिक पूंजी घटती है, लोगों का समाज से जुड़ाव घटता है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति अपने बारे में सोचता है, अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा उपभोग के लिए सोचेगा। तो उपभोक्ता पूंजीवाद की विजय और भौतिकतावादी और व्यक्तिवादी मूल्यों का प्रसार, ये रूप में समझाया है सामाजिक पूंजी की गिरावट को। देखिए, आधुनिक समाज में ये जो सामाजिक पूंजी में कथित गिरावट है, इसको एकलवादी परिवार, व्यक्तिवाद के उदय और सामाजिक भौगोलिक गतिशीलता में वृद्धि के साथ जोड़कर देखा जाता है। यानी एकलवादी परिवार की वजह से सामाजिक पूंजी में गिरावट आई है।
व्यक्तिवाद की के उदय की वजह से सामाजिक पूंजी में गिरावट आई है। सामाजिक और भौगोलिक गतिशीलता में वृद्धि की वजह से सामाजिक पूंजी में गिरावट आई है। यानी ये ऐसे कारण हैं जिसकी वजह से सामाजिक जुड़ाव कम हुआ है, नागरिक जुड़ाव कम हुआ है, व्यक्ति अपने तक सीमित हो गया है, व्यक्ति में जो सामाजिक भावना है उसमें कमी आई है। वो अपने बारे में सोचता है, अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा वस्तुएं जुटाने के लिए सोचता है, अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा उपभोग के लिए सोचता है। इससे दूसरे पर क्या इफेक्ट पड़ेगा उसके बारे में वो नहीं सोचता। यही है सामाजिक पूंजी का विचार। एक चीज़ और ध्यान रखना कि जो द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग है जो 2005 में गठित किया गया था, इसने जो अपनी रिपोर्ट दी है उसमें एक रिपोर्ट सामाजिक पूंजी एक साझी नियति शीर्षक से भी है, रूसो वाली। हाँ, तो द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग 2005 में एक जो रिपोर्ट जो थी इसकी, इस रिपोर्ट में एक रिपोर्ट सामाजिक पूंजी एक नियति भी है, ये भी ध्यान रखिए। वीरप्पा मोइली इसके अध्यक्ष थे द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग के, वीरप्पा इसके अध्यक्ष थे। एक अवधारणा है, कंसेप्ट है राजनीति में तर्कवाद। राजनीति में तर्कवाद, rationalism in politics, rationalism in politics. ये जो कंसेप्ट है ये माइकल ओक्सोट का है। माइकल ओक्सोट ओक्सोट की ये अवधारणा है। माइकल ओक्सोट का एक निबंध है राजनीति में तर्कवाद यानी rationalism in politics, rationalism in politics. ये जो लेख था मूल रूप से उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित हुआ था, लिखा पहले गया था लेकिन प्रकाशित उन्नीस सौ बासठ में हुआ था। और इस लेख में उन्होंने निरंतरता और परंपरा के बचाव में लिखा है, यानी जो बनी बनाई वस्तु है उसमें निरंतरता, जो बनी बनाई व्यवस्था है वो कंटिन्यू रहे, उसमें निरंतरता रहे, परिवर्तन नहीं हो और परंपराएं क्या रहे, बची रहे, इनके संबंध में लिखा है इस निबंध में। यानी ओक्सोट इस निबंध में तर्क देता है कि पारंपरिक मूल्यों और स्थापित रीति रिवाजों को उनकी परिचितता के कारण कायम रखा जाना चाहिए। यानी जो पारंपरिक मूल्य है और स्थापित जो रीति रिवाज है उनको कायम रखा जाना चाहिए क्योंकि वो परिचित हैं, वो जान हमारी जानकारी में है।
हमारे लिए क्या है वो परिचित है, तो उनको क्या रखा जाए, कायम रखा जाना चाहिए। क्योंकि ये जो पारंपरिक मूल्य और स्थापित रीति रिवाज है, ये आश्वासन, स्थिरता और सुरक्षा की भावना पैदा करते हैं। यही है इनकी अवधारणा राजनीति में तर्कवाद। सीधा क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा, राजनीति में तर्कवाद या रैशनलिज्म इन पॉलिटिक्स किससे संबंधित हो गई, माइकल ओक्शोट। एक है प्रतीकात्मक पूंजी। एक तो सामाजिक पूंजी थी जो रॉबर्ट पुटनम की अवधारणा है, एक प्रतीकात्मक पूंजी की अवधारणा है, और ये जो अवधारणा है ये पियरे बोर्दिये की है, पियरे बोर्दिये की अवधारणा है। और ये जो प्रतीकात्मक पूंजी है ये वर्गीय समाज में पाई जाती है। वर्गीय समाज का मतलब ऐसा समाज जिसमें वर्ग है, जिसमें वर्ग है। दो तरह के वर्ग हैं, एक प्रभुत्वशाली है और एक प्रभुत्वहीन है। ऐसे वर्गीय समाज में प्रभुत्वशाली वर्ग के प्रतीक हैं वो जब सर्वस्वीकार्य होते हैं, अर्थात प्रभुत्वशाली वर्ग के जो प्रतीक हैं वो सभी को मान्य होते हैं, यानी प्रभुत्वहीन जो वर्ग है वो भी उसको मानता है। तो प्रभुत्वशाली वर्ग के जो प्रतीक है वो एक क्या हो गए, एक पूंजी की तरह हो गए जो सभी के लिए क्या है, मान्य है। तो इसी कारण इसको क्या कहा गया, प्रतीकात्मक पूंजी, सिंबॉलिक कैपिटल। तो सिंबॉलिक कैपिटल ये पियरे बोर्दिये की अवधारणा हो गई। एक है मौन क्रांति की अवधारणा, मौन क्रांति की अवधारणा। और मौन क्रांति की अवधारणा की हम बात करें तो ये अवधारणा है रोनाल्ड इंगलहार्ट की, रोनाल्ड इंगलहार्ट की अवधारणा है। देखो पश्चिमी जो यूरोप है, इस पश्चिमी यूरोप के जो देश हैं, इन देशों में 1960 के दशक में काफ़ी उथल पुथल देखने को मिली थी। आक्रोश भरी सक्रियता थी, लोगों में आक्रोश था, उथल पुथल हो रही थी, सरकारें बदल रही थी, सरकारों में अस्थिरता थी, प्रतिनिधि सरकारें गिर रही थी। 1960 के दशक के आसपास की घटनाओं की बात करें। लेकिन 1970 के बाद यहाँ निष्क्रियता आती है, यानी उथल पुथल रुक जाती है, निष्क्रियता देखने को मिलती है। और इस निष्क्रियता के कारण यूरोप के राजनीतिक जीवन में उत्तर भौतिकतावादी जीवन शैली, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और आम अभिव्यक्ति को महत्व दिया जाने लगा। जो 1970 के बाद जो निष्क्रियता आई, उस निष्क्रियता के दौर में उत्तर भौतिकतावादी जीवन शैली, व्यक्तिगत स्वतंत्रता, आम अभिव्यक्ति को यूरोपीय के जो पश्चिमी देश थे उनमें महत्व दिया जाने लगा और इसी को कहा गया मौन क्रांति। इसी को कहा जाता है मौन क्रांति। तो मौन क्रांति की अवधारणा किसकी है? रोनाल्ड इंगल हार्ट की। यानी 1970 के दशक के बाद यूरोप में जो निष्क्रियता आती है उसी निष्क्रियता के संबंध में है मौन क्रांति। यानी निष्क्रियता है तो मौन है। क्रांति इसलिए है कि उत्तर भौतिकतावादी जीवन शैली को पर जोर दिया जाने लगा है, व्यक्तिगत स्वतंत्रता पर जोर दिया जाने लगा है, आम अभिव्यक्ति को महत्व दिया जाने लगा है। ये क्रांति है। उत्तर भौतिकतावादी जीवन शैली, व्यक्तिगत स्वतंत्रता और आम अभिव्यक्ति, ये क्रांति है। और निष्क्रियता है तो वो मौन है, तो मौन क्रांति। और मौन क्रांति के कारण है द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की जन्मी पीढ़ियां। देखो, उत्तर भौतिकतावाद में व्यापक जनसहमति पाई जाती है, सहिष्णुता पाई जाती है, नागरिक सद्गुण पाए जाते हैं। उत्तर भौतिकतावाद के अंतर्गत व्यापक जन सहमति, सहिष्णुता, नागरिक सद्गुण आदि को शामिल किया जाता है। एक अवधारणा है प्राच्यवाद। प्राच्यवाद ये एडवर्ड सईद की अवधारणा है। एडवर्ड सईद या एडवर्ड सीड भी इसको लिख दिया जाता है। एडवर्ड सईद उत्तर औपनिवेशिक देशों पर पाश्चात्य देशों द्वारा या पश्चिमी देशों द्वारा सौंपे जाने वाले सांस्कृतिक प्रभुत्व का विरोध किया है। तो एडवर्ड सईद ने जो उत्तर औपनिवेशिक देश हैं, उत्तर औपनिवेशिक देशों का मतलब ऐसे देश जो उपनिवेशों से स्वतंत्र हुए हैं, नव स्वतंत्र जो देश हैं, उन नव स्वतंत्र देशों पर पाश्चात्य देशों के द्वारा जो सांस्कृतिक प्रभुत्व स्थापित किया जा गया उसका विरोध किया है एडवर्ड सईद ने, और इसी को कहा है प्राच्यवाद। जो सांस्कृतिक प्रभुत्व स्थापित किया जा रहा है पाश्चात्य देशों के द्वारा उत्तर औपनिवेशिक देशों पर, उसी को इन्होंने क्या कहा है? प्राच्यवाद कहा है। तो एडवर्ड सईद की अवधारणा हो गई प्राच्यवाद। एक अवधारणा है राजनीतिक सांस्कृतिक विज्ञान का एक विचार बंद। राजनीतिक सांस्कृतिक विज्ञान का एक विचार बंद, a framework for political culture logy. सीधा सा क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा। A framework for political culture logy इससे रिलेटेड है? ये बॉब जैसोफ की अवधारणा है। बॉब जैसोप की अवधारणा है। बॉब जैसोप की कृति है traditionalism, conservatism and British political culture. उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रकाशित कृति है traditionalism, conservatism, British political culture. और इसी कृति में इन्होंने ये अवधारणा दी है, a framework for political culture, culturology की अवधारणा दी है। इस कृति में बॉब जोसेफ ने राजनीतिक संस्कृति को राज्य व्यवस्थाओं के स्थायित्व व उद्वेलन का स्रोत माना है। एक क्वेश्चन यहाँ से तैयार आपका हो जाता है। ये जो कृति है बॉब जोसेफ की, इसमें बॉब जैसोप ने राजनीतिक संस्कृति को राज्य व्यवस्थाओं या पॉलिटिकल सिस्टम के स्थायित्व व उद्वेलन का स्रोत माना है। राज्य व्यवस्था के स्थायित्व और उद्वेलन का स्रोत माना है राजनीतिक संस्कृति को बॉब जैसोप ने। और बॉब जैसोप ने राजनीतिक संस्कृति के अध्ययन के लिए, राजनीतिक संस्कृति के अध्ययन करने के लिए राजनीतिक सांस्कृतिक विज्ञान का एक विचार बंद या फ्रेमवर्क प्रस्तुत किया है। तो इन्होंने राजनीतिक सांस्कृतिक विज्ञान का जो एक विचार बंद प्रस्तुत किया है बॉब जैसोप ने, वो किस लिए किया है? वो राजनीतिक संस्कृति के अध्ययन के लिए किया। यानी इसमें यह कहता है कि राजनीतिक संस्कृति का अध्ययन है वो आनुभविक परक होना चाहिए, यानी अनुभव पर यह बल देता है, अनुभवात्मक अध्ययन पर यह बल देता है बॉब जैसोप। बॉब जैसोप कहता है कि राजनीतिक संस्कृति की धारणा की अनुभव परक व्याख्या नहीं की गई है। ये कहता है कि अब तक जो राजनीतिक संस्कृति की अवधारणा है इसकी अनुभव परक व्याख्या नहीं की गई है। इस राजनीतिक संस्कृति को या तो एक फैशन परक शब्द मानकर अपनाया गया है। बॉब जैसोप कहता है कि जो राजनीतिक संस्कृति है इसको या तो एक फैशन परक शब्द मानकर अपनाया गया है, या फिर विभिन्न प्रकार की जो अस्पष्ट धारणाओं की रद्दी की टोकरी की तरह यूज किया गया है, या फिर इस राजनीतिक संस्कृति को विभिन्न प्रकार की जो अस्पष्ट अवधारणाएं या धारणाएं हैं उनकी रद्दी की टोकरी के रूप में प्रस्तुत किया गया है। तो एक शब्द ये आ जाता है, रद्दी की टोकरी। तो इनका ये कहना है कि अभी तक राजनीतिक संस्कृति का आनुभविक अध्ययन नहीं हुआ है, या तो राजनीतिक संस्कृति को एक फैशन परक शब्द के रूप में प्रस्तुत किया गया है, या फिर राजनीतिक संस्कृति को अस्पष्ट धारणाओं की रद्दी की टोकरी के रूप में प्रस्तुत किया गया है। ये कहते हैं कि अभी तक राजनीतिक कार्यों को, अभी तक राजनीतिक कार्यों को राजनीतिक संस्कृति से कारणात्मक या व्याख्यात्मक ढंग से नहीं जोड़ा गया है। तो इनका कहना है कि अभी तक जो राजनीतिक कार्य हैं, इन राजनीतिक कार्यों को या राजनीतिक गतिविधियों को राजनीतिक संस्कृति से कारणात्मक ढंग से या व्याख्यात्मक ढंग से जोड़ा नहीं गया है। यानी अनुभवपरात्मक व्याख्यात्मक अध्ययन नहीं हुआ है, कार्य कारण संबंधात्मक अध्ययन नहीं हुआ। और इनका मत है कि राजनीतिक संस्कृति का अनुभव परक ढंग से अध्ययन होना चाहिए, राजनीतिक संस्कृति का कार्य कारणात्मक अध्ययन होना चाहिए, राजनीतिक संस्कृति का व्याख्यात्मक ढंग से अध्ययन होना। यही है a framework for political culture logy. Repeat करें, ओके। हम बात कर रहे थे a framework for political culturology या राजनीति सांस्कृतिक विज्ञान का विचार बंद। यह अवधारणा है बॉब जैसोप की, बॉब जैसोप की अवधारणा है। बॉब जैसोप का ये मानना है कि अभी तक राजनीति संस्कृति का जो अध्ययन हुआ है वो अनुभव परक ढंग से नहीं हुआ है, अनुभव परक ढंग से नहीं हुआ है, यानी अनुभवात्मक अध्ययन राजनीतिक संस्कृति का नहीं हुआ है। यानी अब तक जो अध्ययन हुआ है राजनीतिक संस्कृति का, या तो इस राजनीतिक संस्कृति को एक फैशन परक शब्द के रूप में प्रयोग किया गया है, या फिर जो अस्पष्ट अवधारणा है उन अस्पष्ट अवधारणा की रद्दी की टोकरी के रूप में प्रस्तुत किया गया है। अस्पष्ट अवधारणाओं की रद्दी की टोकरी के रूप में प्रस्तुत किया है, अनुभवात्मक अध्ययन नहीं हुआ है। यानी राजनीतिक कार्यों का राजनीतिक संस्कृति के साथ कार्य कारणात्मक ढंग से अध्ययन नहीं हुआ है, कार्य कारणात्मक ढंग से अध्ययन नहीं हुआ है, व्याख्यात्मक ढंग से अध्ययन नहीं हुआ। जबकि आवश्यकता किसकी है? आवश्यकता है राजनीतिक संस्कृति के व्याख्यात्मक, कारणात्मक, अनुभवात्मक ढंग से अध्ययन की। राजनीतिक संस्कृति के अध्ययन के संदर्भ में उन्होंने कहा कि राजनीतिक संस्कृति का अनुभवात्मक अध्ययन होना चाहिए, कार्य कारणात्मक अध्ययन हो, व्याख्यात्मक अध्ययन हो। यही है वो फ्रेमवर्क, यही है फ्रेमवर्क। अर्थात इन्होंने जो फ्रेमवर्क दिया है वो राजनीति संस्कृति के अध्ययन के लिए दिया है, राजनीतिक संस्कृति के अध्ययन के लिए दिया है, यानी राजनीतिक संस्कृति के अध्ययन का एक फ्रेमवर्क दिया है, एक ढांचा दिया है, एक तरीका दिया है कि राजनीतिक संस्कृति का अध्ययन कैसा हो, अनुभवात्मक हो, कार्यकारणात्मक हो, व्याख्यात्मक। ठीक है, ओके। इसके अलावा बॉब जोसेफ के अलावा मर्कल के अनुसार भी राजनीतिक संस्कृति के स्वरूप का, प्रभाव का आनुभविक ढंग से अध्ययन किया जा सकता है। मर्कल का भी ये मानना है कि राजनीतिक संस्कृति के स्वरूप का, राजनीतिक संस्कृति के प्रभाव का आनुभविक अध्ययन किया जा सकता है। साथ ही राजनीतिक संस्कृति में आने वाले परिवर्तनों का मापन भी किया जा सकता है, प्रमाणन भी किया जा सकता है, ये मानना है मर्कल। एक कंसेप्ट है सभ्यताओं का संघर्ष, सभ्यताओं का संघर्ष। ये जो कंसेप्ट है ये हंटिंगटन की अवधारणा है या हंटिंगटन का है, सभ्यताओं का संघर्ष, द क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन, है ना। हंटिंगटन का एक लेख या पुस्तक है द क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन, जो उन्नीस सौ छियानवे में प्रकाशित हुआ था। और इसमें हंटिंगटन ने राजनीतिक संस्कृतियों की भिन्नता और उनमें टकराव को देखते हुए लिखा था कि भविष्य में जो विश्व संघर्ष होगा ना, वो देशों के मध्य नहीं होगा, बल्कि विभिन्न तरह की संस्कृतियों के मध्य या सभ्यताओं के मध्य होगा। तो द क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन उन्नीस सौ छियानवे की जो कृति है, इसमें हंटिंगटन ने लिखा है कि आने वाले भविष्य में जो संघर्ष होगा वो देशों के बजाय सभ्यताओं के मध्य होगा। इसी को कहा सभ्यताओं का संघर्ष। और ये इसलिए कहा कि राजनीतिक संस्कृति में जो भिन्नता है, राजनीतिक संस्कृतियों में भिन्नता की वजह से जो टकराव की स्थिति है, उसी को सोचते हुए ये बात इन्होंने कही थी। तो सभ्यताओं का संघर्ष या द क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन की अवधारणा हो गई हंटिंगटन की। प्रचलित सिद्धांत पर पुनर्विचार। देखो, पश्चिमी जगत में या पाश्चात्य जगत में राजनीतिक संस्कृति का जो सिद्धांत विकसित हुआ उसे राजनीतिक संस्कृति का मुख्य धारा सिद्धांत कहा जाता है। यानी अभी तक हमने जिन सिद्धांतों की बात की है राजनीतिक संस्कृति के, चाहे वो आमंड का सिद्धांत हो, पावेल का हो, बर्बा का हो, फाइनर का हो, डैनियल का हो, कानवज्ञ का हो, ये सब है, ये राजनीतिक संस्कृति के मुख्य धारा सिद्धांत हैं।
देखो, राजनीतिक संस्कृति के सिद्धांतों की हम बात करें, ये दो तरह के हैं। एक हो गया राजनीतिक संस्कृति का मुख्य धारा सिद्धांत, मुख्य धारा सिद्धांत जो पाश्चात्य जगत में, पाश्चात्य जगत में प्रचलित है या पश्चिमी जगत में प्रचलित है, और एक हो गया मार्क्सवादी सिद्धांत। मार्क्सवादी सिद्धांत और मार्क्सवादी सिद्धांत से संबंधित है आमूल परिवर्तनवादी सिद्धांत। राजनीतिक संस्कृति के मार्क्सवादी और आमूल परिवर्तनवादी सिद्धांत भी है। पाश्चात्य जगत में जो मुख्य धारा सिद्धांत है, इसमें आमंड का जो वर्गीकरण हमने देखा, आमंड व सिडनी वर्बा का वर्गीकरण हमने देखा था, वो इसके अंतर्गत आ जाएगा। और इसके अलावा फाइनर, कानवघ्य, डेनियल आदि का जो हमने सिद्धांत देखा था ना, वो सब किसके अंतर्गत आएंगे? मुख्य धारा सिद्धांत के अंतर्गत आएंगे। और मार्क्सवादी और आमूल परिवर्तनवादी के अंतर्गत जो विभिन्न मार्क्सवादी, नव मार्क्सवादी, ग्रामसीवादी विचारक हैं उनका आ जाएगा, जैसे Marx, Engels, Gramsci, Louis Althusser, Herbert Marcuse, इनके जो सिद्धांत हैं वो मार्क्सवादी और आमूल परिवर्तनवादी सिद्धांतों के अंतर्गत आएंगे। ठीक है, तो पश्चिमी जगत में राजनीतिक सिद्धांत संस्कृति का जो सिद्धांत हुआ उसे राजनीतिक संस्कृति का मुख्य धारा सिद्धांत कहा जाता है। और मुख्य धारा सिद्धांत में आमंड, वाइजमैन, वर्भा, कानवज्ञ और फाइनर के सिद्धांतों को शामिल किया जाता है। इस सिद्धांत के उदारवादी चिंतन के साथ निकट जुड़े होने की वजह से इसे राजनीतिक संस्कृति का उदारवादी सिद्धांत भी कहा जाता है। राजनीतिक संस्कृति का जो मुख्य धारा सिद्धांत है ये पाश्चात्य जगत से जुड़ा हुआ है, उदारवादी चिंतन से जुड़ा हुआ है। और उदारवादी चिंतन या पाश्चात्य जगत से जुड़ा होने की वजह से ही मुख्य धारा सिद्धांत को राजनीतिक संस्कृति का उदारवादी सिद्धांत भी कहा जाता है। आमंड और सिडनी वर्बा ने 1980 में अपने लेख the civic culture revised के अंतर्गत अपने ही खुद के पुराने अध्ययन की आलोचना और पुनर्मूल्यांकन प्रस्तुत किया। तो आमंड और सिडनी वर्बा ने खुद का ही जो अध्ययन था, खुद के ही जो सिद्धांत थे, उनकी आलोचना और पुनर्मूल्यांकन प्रस्तुत किया the civic culture revised में के अंतर्गत, यानी प्रचलित सिद्धांतों पर क्या किया, पुनर्विचार किया। ये तो अवधारणा हमने ली थी प्रचलित सिद्धांत पर पुनर्विचार। तो आमंड और सिडनी वर्बा ने ही अपने ही प्रचलित सिद्धांत पर क्या किया, पुनर्विचार किया। इसके अलावा जो माइकल रियान है।
इन्होंने भी विचार किया है प्रचलित सिद्धांत पर। सबसे पहले हम आमंड, आमंड और सिडनी वर्मा की बात कर लें तो आमंड और सिडनी वर्मा ने लिखा कि ब्रिटेन और संयुक्त राज्य अमेरिका में सरकार के प्रति विश्वास में कमी आई है। ब्रिटेन में, संयुक्त राज्य अमेरिका में सरकार के प्रति विश्वास में कमी आई है और ऐसा लगता है कि लोग नागरिक संस्कृति से हटकर राजनीति को अपने उद्देश्य की पूर्ति के साधन के रूप में देखने लगे हैं। यानी पहले ये कहा जाता था कि नागरिक संस्कृति है वो राजनीति को प्रभावित करती है, लेकिन अब इनको ये लगने लगा कि अब राजनीतिक संस्कृति की जो अवधारणा है वो फीकी पड़ रही है, कमजोर पड़ रही है, क्योंकि अब लोग हैं वो नागरिक संस्कृति या राजनीतिक संस्कृति के बजाय राजनीति को अपने उद्देश्य की पूर्ति के साधन के रूप में देखने को लगे हैं। इस तरह प्रचलित सिद्धांत पर पुनर्विचार किया आमंड और सिडनी वर्मा ने। माइकल रियान ने भी अपनी रचना politics and culture working hypothesis for post revolutionary society उन्नीस सौ नवासी के अंतर्गत यह तर्क दिया कि नागरिक संस्कृति है ये पूंजीवाद के उदय के साथ उभर कर सामने आई थी। माइकल रियान का यह तर्क है कि जो नागरिक संस्कृति है ये पूंजीवाद के उदय के साथ उभर कर सामने आई थी और समकालीन जो समृद्ध समाज है उसमें उत्तर भौतिकतावादी मूल्यों को बढ़ावा देने लग दिया जाता है। तो पूंजीवाद के उदय के साथ नागरिक संस्कृति आई, लेकिन माइकल कहता है कि वर्तमान का जो समाज है, समकाल का जो समाज है, इसमें तो उत्तर भौतिकतावादी मूल्यों को बढ़ावा दिया जा रहा है। तो और ये उत्तर भौतिकतावादी मूल्यों का जो दृष्टिकोण है इसके अनुसार पूंजी संचय सामाजिक उन्नति के लिए जरूरी नहीं है। अर्थात जब पूंजीवाद की भावना ही कमजोर पड़ने लग गई तो राजनीतिक संस्कृति का विचार भी क्या कर हो गया है, कमजोर हो गया है। ये माइकल रियान का कहना है। तो माइकल रियान और सिडनी वर्बा और आमंड, इन्होंने प्रचलित सिद्धांत पर पुनर्विचार किया। अब हम बात करें मार्क्सवादी परंपरा में राजनीतिक संस्कृति। अभी हमने राजनीतिक संस्कृति के दो तरह के सिद्धांतों की बात की थी। एक तो मुख्य धारा का सिद्धांत जिसमें आमंड, सिडनी वर्बा, वाइजमैन, फाइनर, <coughs> कानवज्ञ, डेनियल, एल्जार ये आ गए। और दूसरे तरह के सिद्धांत में हमने मार्क्सवादी सिद्धांत को रखा, अमूल परिवर्तनवादी सिद्धांत को रखा, जिसमें Marx, Engels, Gramsci, Louis Althusser, Herbert Marcuse वगैरह आ जाएंगे। तो हम उसी मार्क्सवादी परंपरा में राजनीतिक संस्कृति क्या है उसको देख लेते हैं। देखो, मार्क्स और एंजल्स ने अपने ले कृति द जर्मन आइडियोलॉजी में लिखा है कि शासित वर्ग के विचार हर युग में शासक वर्ग के विचार होते, अर्थात वह वर्ग जो पूंजी पर बल रखता है उसी के पास समाज का बौद्धिक बल होता है। यानी इन्होंने राजनीतिक संस्कृति की बजाय विचारधारा शब्द का प्रयोग किया, प्राधान्य शब्द का प्रयोग किया, विचारधारा प्रधान शब्द का प्रयोग किया, सांस्कृतिक प्राधान्य शब्द जैसे प्रयोग किए। ठीक है, तो मार्क्सवाद के अंतर्गत जो विभिन्न विचारक हैं उन्होंने विचारधारा या सांस्कृतिक प्रधान या विचारधारा प्रधान जैसे शब्दों का प्रयोग किया है राजनीतिक संस्कृति के बजाय। यानी जैसे कि मार्क्स और एंजल्स की बात करें तो ये क्या कहते हैं कि शासित वर्ग के जो विचार हैं वो हर युग में किसके होते हैं, शासक वर्ग के होते हैं। यानी जो विचार शासक वर्ग के होंगे वही विचार क्या होंगे, संपूर्ण जनता के होंगे। यानी इसमें जो शासित वर्ग है उसका भी वही विचार होगा जो शासक वर्ग का है। यानी शासक वर्ग है वो अपने विचार थोप देता है किस पे, शासित वर्ग पर। यानी समाज में जिस वर्ग का पूंजी पर बल है उसी वर्ग का बौद्धिक बल भी होता है, यानी उसी का विचार पूरे समाज में चलता है। यानी विचारधारा का क्या होता है, प्राधान्य होता है, आधिपत्य होता है। शासक वर्ग शासित वर्ग पर अपनी विचारधारा को स्थापित कर देता है, प्रभुत्व जमा लेता है, यानी प्रधान स्थापित कर देता है। ये बात कही है मार्क्स और एंजल्स ने अपनी कृति द जर्मन आइडियोलॉजी में। मार्क्स के अनुसार विचार और संस्कृति एक अधिसंरचना का हिस्सा है। तो इन्होंने विचार और संस्कृति को अधिसंरचना का हिस्सा माना है मार्क्स ने, और कहता है कि जो आर्थिक आधार और उत्पादन के तरीकों द्वारा निर्धारित होते हैं। यानी जो विचार और संस्कृति है ये आर्थिक आधार और उत्पादन के तरीकों से निर्धारित होता है। मार्क्सवाद पे मैं आप कार्ल मार्क्स को थोड़ा सा रिवाइज कीजिए। कार्ल मार्क्स ने जो युगों की बात की है, है ना, प्रत्येक युग में दो तरह के वर्ग बताए हैं, एक संपत्तिहीन और एक संपत्तिशाली। एक संपत्तिशाली दूसरा संपत्तिहीन। तो जो अधि प्रत्येक युग की जो अधिसंरचना है वो किस पे निर्भर करती है, वो आर्थिक आधार उत्पादन के तरीकों पर निर्भर करती है। यानी जैसा आर्थिक आधार है, जैसे उत्पादन के साधन हैं, उन्हीं से एक उस युग की अधिसंरचना तय होती है। जैसे कि पूंजीवादी युग था, उसमें उद्योग आ गए थे, तकनीकी आ गई थी। उससे पहले सामंतवादी जो युग था उसमें हाथ से चलने वाले यंत्र थे।
तो जैसे जैसे युग में परिवर्तन हुआ तो आर्थिक उत्पादन के साधनों में भी क्या होता है, परिवर्तन होता है। थोड़ा सा आप मार्क्स को याद कीजिएगा जिसमें हमने युगों की बात की, एक बार आप देख लीजिएगा क्लास के बाद, याद नहीं हो तो पांच जो युग है उसमें उत्पादन के साधन बदलते हैं तो युग परिवर्तन भी होता है, वही बात कह रहे हैं। तो मार्क्स के अनुसार विचार और संस्कृति है या अधिसंरचना का हिस्सा है, आर्थिक आधार और उत्पादन के तरीकों द्वारा निर्धारित होते हैं। मार्क्सवाद के अनुसार जो संस्कृति या नागरिक संस्कृति है ना, ये बुजुर्वा विचारधारा से अधिक कुछ नहीं है। बुजुर्वा अर्थात पूंजीवादी, पूंजीपति जो वर्ग है, पूंजीपति जो वर्ग है उसकी विचारधारा से अलग कुछ नहीं है। यानी पूंजीपति वर्ग की जो विचारधारा है, पूंजीपति वर्ग के जो विचार हैं, पूंजीपति वर्ग की जो संस्कृति है, वही क्या है, संपूर्ण समाज की संस्कृति है, राजनीतिक संस्कृति है, नागरिक संस्कृति है। मार्क्सवाद के अनुसार विचारधारा का कार्य मिथकों, भ्रमों और असत्यों का प्रचार करके अधीनस्थ वर्गों को उनके शोषण और उत्पीड़न के साथ सामंजस्य स्थापित करना है। मार्क्सवाद में ये कहा जाता है कि जो विचारधारा है इसका जो कार्य है मिथकों को फैलाना, भ्रमों को फैलाना, असत्यों को प्रचार करना, यानी झूठी चेतना, जिसको एंगल्स कहता है झूठी चेतना, यानी झूठी चेतना फैलाकर जो अधीनस्थ वर्ग है उसको अपने शोषण, अपने उत्पीड़न से सामंजस्य स्थापित करना है। अर्थात अधीनस्थ वर्ग को ये नहीं लगेगा कि लगना चाहिए कि उसका शोषण हो रहा है, उसका उत्पीड़न हो रहा है। वो अपने शोषण को, अपने उत्पीड़न को मान लेता है कि ये मेरे लिए ही है, है ना। वो शासक वर्ग इस तरह की विचारधारा फैला देता है कि वो अपने शोषण उत्पीड़न को भूल जाता है, उसको अपने भाग्य के लिए मान लेता है कि ऐसा ही मेरे लिए है। ये बात इसमें मार्क्सवाद में होती है और इसी को मार्क्सवादी ने बुजुर्वा आधिपत्य कहा है, बुजुर्वा आधिपत्य कहा है। यानी बुजुर्वा की जो विचारधारा है वो थोप दी जाती है सर्वहारा वर्ग पर या शासित वर्ग पर। हर्बर्ट मार्क्यूजे ने इसे दमनकारी सहिष्णुता कहा है। ये जो बुजुर्वा आधिपत्य या की जो विचारधारा है इसको हर्बर्ट मार्क्यूजे ने दमनकारी सहिष्णुता कहा है या रिप्रेसिव टॉलरेंस कहा है। वहीं एंटोनियो ग्राम्सी ने इसे सांस्कृतिक प्राधान्य कहा है। एंटोनियो ग्राम्सी ने सांस्कृतिक प्राधान्य कहा है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, दमनकारी सहिष्णुता हर्बर्ट मार्क्यूजे, सांस्कृतिक प्रधान या विचारधारात्मक प्रधान ग्राम्सी।
एंटोनियो ग्राम्सी के मत में न केवल असमान आर्थिक और राजनीतिक शक्ति के द्वारा बल्कि वैचारिक आधिपत्य के द्वारा भी वर्ग व्यवस्था को कायम रखा जाता है। देखो मार्क्सवाद के अकॉर्डिंग हम बात करें, जिसमें हम मार्क्स और एंजल्स की बात करें, मार्क्स और मार्क्स के जो मित्र थे एंगल्स या एंजल्स, इनका मतलब ये ये कहते हैं कि समाज में दो वर्ग होंगे, एक संपत्तिशाली और दूसरा संपत्तिहीन। तो दो वर्ग होंगे, एक संपत्तिशाली होगा जिसका संपत्ति पर कब्जा होगा और एक संपत्तिहीन होगा जिसके पास संपत्ति नहीं होगी, यानी केवल मजदूरी से काम करेंगे, गुजारा करेंगे। यानी वर्गों का जो विभाजन किसके आधार पर हुआ है? असमान आर्थिक व्यवस्था के आधार पर। एक के पास पैसा है, दूसरे के पास पैसा नहीं है, तो असमान जो आर्थिक व्यवस्था है उसके आधार पर वर्ग विभाजन होता है। ये कार्ल मार्क्स और एंगल्स का कहना है। लेकिन ग्राम्सी कहता है कि न इसके अलावा, यानी असमान आर्थिक व्यवस्था के अलावा वैचारिक आधिपत्य के द्वारा भी वर्ग व्यवस्था को कायम रखा जाता है। अर्थात जो शक्तिशाली वर्ग है वो अपनी विचारधारा को जो संपत्तिहीन वर्ग है या जो शासित वर्ग है उस पर थोप देता है, झूठी चेतना फैलाकर, मिथकों से, भ्रमों से, असत्य बातें फैलाकर। वही है वैचारिक आधिपत्य जिसको इन्होंने कहा है सांस्कृतिक प्रधान या विचारधारात्मक प्रधान। एंटोनियो ग्राम्सी के मत में समाजवाद को हासिल करने के लिए विचारों की लड़ाई छेड़नी होगी और जिसके माध्यम से सर्वहारा सिद्धांत व मूल्य बुजुर्वा विचारों को चुनौती देंगे। देखो हमने कार्ल मार्क्स को पढ़ा, तो कार्ल मार्क्स ने ये कहा कि समाजवाद की जो स्थापना होगी उस समाजवाद की स्थापना के लिए जो पूंजीपति हैं उन पूंजीपतियों के विरुद्ध सर्वहारा वर्ग क्या करेगा? क्रांति करेगा। सर्वहारा वर्ग क्रांति करके पूंजीपतियों का नाश करेगा और सर्वहारा वर्ग का आधिपत्य स्थापित करेगा, अधिनायकवाद स्थापित करेगा और उसके बाद में समाजवाद की स्थापना होगी। लेकिन एंटोनियो ग्राम्सी क्रांति के बजाय ये कहता है कि समाजवाद को हासिल करने के लिए विचारों की लड़ाई छेड़नी होगी, यानी विचारों से लड़ना होगा। डायरेक्ट क्रांति के बजाय किससे करना लड़ना होगा? विचारों की लड़ाई छेड़नी होगी। और इन विचारों की लड़ाई के माध्यम से जो सर्वहारा के सिद्धांत और मूल्य हैं वो बुजुर्गा वर्ग को क्या देंगे? बुजुर्ग वर्ग के जो विचार हैं उनको चुनौती देंगे और चुनौती देकर समाजवाद की स्थापना करेंगे। तो विचारों की लड़ाई एक शब्दावली ये आ गई, किससे संबंधित हो जाएगी? ग्राम्सी से संबंधित हो जाएगी।
लुई अल्थ्यूसर या अल्थ्यूजर भी इसको लिखा जाता है, ये कहते हैं कि प्राधान्य वाला पूंजीवादी राज्य वास्तव में धर्म, शिक्षा, संचार और संस्कृति आदि के माध्यम से कार्य करता है। यानी लुई अल्थ्यूजर का ये कहना है कि जो प्राधान्य वाला पूंजीवादी राज्य है ये शक्ति पर कार्य नहीं करता है, बल्कि ये विचार धारा से कार्य करता है। यानी ये धर्म, शिक्षा, संचार, संस्कृति आदि संस्थाओं के माध्यम से कार्य करता है। ये सेना और पुलिस का तो अंतिम सहारे के रूप में उपयोग यहाँ किया जाता है। रॉबर्ट कोक्स और स्टीफन गिल, रॉबर्ट कोक्स और स्टीफन गिल के अनुसार विश्व की सर्वाधिक शक्तिशाली आर्थिक शक्तियों के द्वारा आवाज नहीं आई, चलो एक बार मैं रिपीट कर देता हूँ।
हम बात कर रहे थे रॉबर्ट कॉक्स और स्टीफन गिल की। रॉबर्ट कॉक्स और स्टीफन गिल का ये कहना है कि विश्व की जो सर्वाधिक शक्तिशाली आर्थिक शक्तियां हैं, इन सर्वाधिक शक्तिशाली आर्थिक शक्तियों के द्वारा नव उदारवाद की विचारधारा को फैलाया जा रहा है और नव उदारवाद की विचारधारा को फैलाकर मुक्त बाजार व्यवस्था को, मुक्त बाजार व्यवस्था को एकमात्र पवित्र और अंतिम विकल्प के रूप में स्थापित किया जा रहा है। एकमात्र पवित्र एवं अंतिम विकल्प के रूप में स्थापित किया जा रहा है। ये कहा है रॉबर्ट कॉक्स और स्टीफन गिल ने कि विश्व की जितनी भी सर्वाधिक शक्तिशाली आर्थिक शक्तियां हैं वो नव उदारवाद की विचारधारा को फैला रही हैं और नव उदारवाद की विचारधारा को फैलाकर इस तरह की भावना लोगों में पैदा कर रही है कि मुक्त बाजार व्यवस्था ही एकमात्र पवित्र व्यवस्था है और अंतिम विकल्प है। यानी पूरे विश्व का कल्याण इसी से हो सकता है, पूरे विश्व का कल्याण इसी से हो सकता है, समस्त लोगों का कल्याण किससे हो सकता है? मुक्त बाजार व्यवस्था से हो सकता है। ये रॉबर्ट कॉक्स और स्टीफन गिल ने कहा है। इस तरह मार्क्सवाद का जो सिद्धांत है इसमें ये कहा गया है या ये माना गया है कि विचारधारा के माध्यम से एक वर्ग के द्वारा दूसरे वर्ग पर क्या आधिपत्य स्थापित किया जाता है। यानी शक्तिशाली जो वर्ग है वो कमजोर वर्ग पर अपनी विचारधारा थोपता है, अपनी विचारधारा के माध्यम से उस पर आधिपत्य स्थापित करता है, जिसको अलग एंटोनियो ग्राम्सी ने सांस्कृतिक प्राधान्य या विचारधारात्मक प्राधान्य कहा है। हर्बर्ट मार्क्यूजो ने दमनकारी सहिष्णुता कहा है। ठीक है, एक है राजनीतिक संस्कृति का आमूल परिवर्तनवादी सिद्धांत। राजनीतिक संस्कृति का आमूल परिवर्तनवादी सिद्धांत, ये जो राजनीतिक संस्कृति का आमूल परिवर्तनवादी सिद्धांत है ये भी मार्क्सवाद की देन है, मार्क्सवाद की देन है। पहली बात तो ये ध्यान रखिएगा कि ये मार्क्सवाद की देन है। देखो, मार्क्सवादियों ने राजनीतिक संस्कृति शब्द के बजाय, राजनीतिक संस्कृति शब्द के बजाय विचारधारा।
शब्द का प्रयोग किया है या प्राधान्य शब्द का प्रयोग किया है। मार्क्सवादियों ने राजनीतिक संस्कृति शब्द की जगह विचारधारा और प्राधान्य जैसे शब्दावलियों का प्रयोग किया है। और ये कहते हैं कि जो पूंजीपति वर्ग है वो पूंजीपति वर्ग विचारधारा के माध्यम से, विचारधारा के माध्यम से अर्थात धर्म, शिक्षा, संचार के साधनों के माध्यम से जो सर्वहारा वर्ग है उस पर आधिपत्य स्थापित कर लेता है, सर्वहारा वर्ग पर आधिपत्य स्थापित कर लेता है। और यदि वो ऐसा नहीं करे, यानी पूंजीपति वर्ग है वो विचारधारा के माध्यम से यदि सर्वहारा वर्ग को गुमराह न करे, गुमराह न करे तो सर्वहारा ये जो वर्ग है ये क्रांतिकारी साबित होगा, यानी ये समाज में क्रांतिकारी परिवर्तन लाएगा और पूंजीवाद की जगह समाजवाद को स्थापित करेगा। यही है आमूल परिवर्तनवादी सिद्धांत। तो राजनीतिक संस्कृति का आमूल परिवर्तनवादी सिद्धांत मार्क्सवाद की देन है और इसमें मार्क्सवादियों ने राजनीतिक संस्कृति शब्द के बजाय विचारधारा, प्राधान्य जैसे शब्दों का प्रयोग किया है। और ये कहते हैं कि पूंजीपति विचारधारा के माध्यम से अर्थात धर्म, शिक्षा, संचार के साधनों के माध्यम से सर्वहारा वर्ग पर अपनी विचारधारा को थोप देता है, विचारधारात्मक प्राधान्य स्थापित कर लेता है। और यदि पूंजीपति वर्ग सर्वहारा वर्ग को गुमराह न करे, उस पर विचारधारा न थोपे, तो सर्वहारा वर्ग है वो क्रांतिकारी साबित होगा और पूंजीवाद को समाप्त करके समाजवाद की स्थापना करेगा। ठीक है, क्लियर है। मार्क्सवाद में राजनीतिक संस्कृति हो गया, मार्क्सवादियों का अमूल परिवर्तनवादी सिद्धांत हो गया। अब स्कैंडिनेवियाई या नॉर्डिक देशों में राजनीतिक संस्कृति की बात हम कर लेते हैं। स्कैंडिनेवियाई या नॉर्डिक देशों में राजनीतिक संस्कृति। सबसे पहले हम बात करें स्कैंडिनेवियाई या नॉर्डिक देश कौन से हैं, तो यूरोप के उत्तर पश्चिम में स्थित पांच देश हैं, डेनमार्क, फिनलैंड, आइसलैंड, नॉर्वे और स्वीडन। इनको कहा जाता है नॉर्डिक देश। तो डेनमार्क, फिनलैंड, आइसलैंड, नॉर्वे और स्वीडन। ये पांच देश हैं जो यूरोप के उत्तर पश्चिम कोने में हैं। इन पांच देशों को संयुक्त रूप से कहा जाता है नॉर्डिक देश या स्कैंडिनेवियाई देश। ये जो पांच दे, देश या राज्य हैं, इनमें एक सहमतिवादी लोकतांत्रिक संस्कृति पाई जाती है। तो नॉर्डिक देशों में कैसी संस्कृति पाई जाएगी? सहमतिवादी लोकतांत्रिक संस्कृति। अर्थात ये जो पांचों देश हैं, यहाँ लोकतंत्र है, मजबूत लोकतंत्र है, लेकिन ये जो पांचों देश हैं वो कार्य जो करते हैं वो क्षेत्रीयता के बजाय पांचों देशों को ध्यान में रखते हुए करते हैं, यानी आपसी सहमति के आधार पर कार्य करते हैं। इसी वजह से यहाँ सहमतिवादी लोकतांत्रिक संस्कृति पाई जाती है। यानी ये एक मजबूत क्षेत्रीय पहचान वाले छोटे लोकतंत्र हैं ये पांचों जो देश हैं, और इन्हें ही सामूहिक रूप से नॉर्डिक या स्कैंडिनेवियाई देश कहा जाता है। इसमें से हम बात करें डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन। डेनमार्क, नॉर्वे और स्वीडन ये तीन देश ऐसे हैं जहां संवैधानिक राजतंत्र पाया जाता है, जबकि आइसलैंड और फिनलैंड की बात करें तो यहाँ विशिष्ट गणराज्य पाया जाता है। और क्षेत्रीय सहमति की धारणा ये है कि विभिन्न सुरक्षा मांगों, धारणाओं और प्रतिबद्धताओं के संदर्भ में व्यक्तिगत राष्ट्रीय कार्रवाई के हमेशा सामूहिक क्षेत्रीय हितों के अनुरूप होती है। कोई भी राष्ट्र राष्ट्रीय कार्यवाही करता है तो वह व्यक्तिगत के बजाय पांचों देशों के सामूहिक क्षेत्रीय हितों के अनुरूप करता है, और इसी को कहा जाता है नॉर्डिक संतुलन। यानी जो सामूहिक क्षेत्रीय हितों के अनुरूप जो राष्ट्रीय कार्यवाही होती है व्यक्तिगत के बजाय पांचों देशों के अंतर्गत, इसी को कहा जाता है नॉर्डिक संतुलन। एक शब्द ये आ गया नॉर्डिक संतुलन। तो नॉर्डिक देशों में सहमतिवादी लोकतांत्रिक संस्कृति पाई जाती है, नॉर्डिक संतुलन पाया जाता है। पांच राज्य इसके अंतर्गत आते हैं जो उत्तर पश्चिमी यूरोप में स्थित है, Denmark, Finland, Iceland, Norway, Sweden. ठीक है, अब हम अगले कंसेप्ट की ओर चलते हैं, राजनीतिक संस्कृति एवं समाजीकरण। राजनीतिक संस्कृति और समाजीकरण में क्या संबंध है? देखो, राजनीतिक संस्कृति अत्यंत प्रभावशाली प्रक्रिया एवं संरचना। राजनीतिक संस्कृति अत्यंत अत्यधिक प्रभावशाली प्रक्रिया एवं संरचना है। राजनीतिक संस्कृति की प्रक्रिया समाजीकरण बन के बाल्य अवस्था से लेकर युवा अवस्था तक चलती है।
देखो, राजनीतिक संस्कृति की जो प्रक्रिया है, ये प्रक्रिया बाल्यावस्था से लेकर युवा अवस्था तक चलती है और ये जो प्रक्रिया है ये समाजीकरण के रूप में चलती है। किसके रूप में चलती है? समाजीकरण के रूप में चलती है राजनीतिक संस्कृति की प्रक्रिया। और एक राजनीतिक संस्कृति की प्रक्रिया जो समाजीकरण बन के चलती है, इसकी कई अवस्थाएं होती हैं। यानी समाजीकरण की कई अवस्थाएं हैं या राजनीतिक संस्कृति का जो समाजीकरण होता है वो कई अवस्थाओं में होता है। जैसे कि हम प्रथम अवस्था की बात करें तो प्रथम अवस्था में व्यक्ति को सामान्य संस्कृति में प्रवेश कराया जाता है। राजनीतिक संस्कृति के समाजीकरण की जो प्रथम अवस्था है, इसमें व्यक्ति एक सामान्य संस्कृति में प्रवेश करता है और सामान्य संस्कृति में प्रवेश का कार्य परिवार व उनके सदस्यों के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप में किया जाता है। यानी जब बच्चा व्यक्ति बाल्यावस्था में होता है तो उसको एक सामान्य संस्कृति में प्रवेश करवाया जाता है, अर्थात उसके को एक संस्कृति के अकॉर्डिंग ढाला जाता है। और ये जो कार्य किया जाता है ये परिवार के द्वारा किया जाता है, परिवार के सदस्यों के द्वारा किया जाता है। दूसरी अवस्था में इसका जो स्वरूप है वो विशिष्ट और अधिक प्रकट होता है। तो राजनीतिक संस्कृति के समाजीकरण का स्वरूप वो विशिष्ट और अधिक प्रकट होता है दूसरी अवस्था में। <coughs> और दूसरी अवस्था में जो कार्य किया जाता है वो गली, मोहल्ले, विद्यालय और मित्र मंडली आदि के कार्य के द्वारा किया जाता है। यानी पहले सामान्य संस्कृति में प्रवेश करेगा परिवार के माध्यम से, उसके बाद में बच्चा थोड़ा बड़ा होगा तो गली मोहल्ले में घूमेगा, विद्यालय में जाएगा, मित्र मंडली में जाएगा, तो उनसे उसकी जो राजनीतिक संस्कृति है वो और ज़्यादा प्रकट होती है और ज़्यादा विशिष्ट हो जाती है। <coughs> तृतीय जो अवस्था है इसमें समाजीकरण का अंत होता है और व्यक्ति कार्यों में, विशेष व्यक्ति कार्यों में भर्ती होती है। यानी भूमिका अलग अलग व्यक्ति के द्वारा अलग अलग भूमिका रोल निभाए जाते हैं। साथ में समाजीकरण का अंत हो जाता है तीसरी अवस्था में और व्यक्ति एक विशेष भूमिका निभाना शुरू कर देता है, एक विशेष रोल उसको मिल जाता है। चतुर्थ अवस्था है ये आत्मनिर्भरता की होती है और इसमें व्यक्ति समाजीकरण प्रक्रियाओं में कतिपय राजनीतिक सांस्कृतिक मूल्यों का अपने लिए चयन कर लेता है। तो चौथी अवस्था में जो समाजीकरण की प्रक्रिया है उसमें कतिपय राजनीतिक जो राजनीतिक सांस्कृतिक मूल्य हैं उनको व्यक्ति अपने लिए चयन कर लेता है और शेष जो तीन प्रक्रियाएं हैं, प्रथम, द्वितीय और तृतीय अवस्था वाली प्रक्रियाएं, उनको क्या कर लेता है, अपने अधीनस्थ कर लेता है। तो ये राजनीतिक संस्कृति और समाजीकरण का संबंध हो गया। अर्थात राजनीतिक संस्कृति की जो प्रक्रिया चलती है वो समाजीकरण के रूप में चलती है। समाजीकरण अनेक अवस्थाओं में होता है। व्यक्ति के बाल्यावस्था से लेकर व्यक्ति के युवा अवस्था तक ये समाजीकरण की प्रक्रिया चलती है।
जिसके माध्यम से व्यक्ति एक विशेष राजनीतिक संस्कृति के अंतर्गत ढलता है। अब हम बात कर लेते हैं संस्कृति यानी सामान्य संस्कृति और राजनीतिक संस्कृति का संबंध। एक सामान्य संस्कृति और राजनीतिक संस्कृति का संबंध। तो सामान्य संस्कृति और राजनीतिक संस्कृति में घनिष्ठ संबंध होता है, दोनों आपस में जुड़ी होती हैं, दोनों में घनिष्ठ संबंध होता है। टेलर के अकॉर्डिंग हम बात करें तो टेलर कहता है कि संस्कृति में समाज के एक सदस्य होने के नाते मनुष्य द्वारा अर्जित ज्ञान, विश्वास, कला, आचार, कानून, प्रथाएं, दूसरी क्षमताएं शामिल होती। टेलर ये कहता है कि एक जो सामान्य संस्कृति है, राजनीतिक संस्कृति की बात नहीं कर रहे, सामान्य संस्कृति की बात कर रहे हैं। एक जो सामान्य संस्कृति है, उस सामान्य संस्कृति में समाज का एक सदस्य होने के नाते उस मनुष्य के द्वारा अर्जित ज्ञान शामिल होता है संस्कृति में, मनुष्य के द्वारा जो अर्जित विश्वास है, कला है, आचार, कानून, प्रथाएं और जो दूसरी क्षमताएं हैं वो सब शामिल होती हैं सामान्य संस्कृति के अंतर्गत टेलर के अकॉर्डिंग। वाइजमैन की हम बात करें तो वाइजमैन ने भी सामान्य संस्कृति के बारे में लिखा है कि सामान्य संस्कृति दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच समान अभिमुखन का भाग होता है। तो सामान्य संस्कृति दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच समान अभिमुखन का भाग होता है। अभिमुखन का मतलब झुकाव, अभिविन्यास, यानी एक तरह, एक जैसा झुकाव, एक जैसा अभिविन्यास, एक जैसी सोच कह सकते हैं हम ना, एक जैसी सोच। तो सामान्य संस्कृति दो या दो से अधिक व्यक्तियों में एक तरह की सोच का भाग होती है, समान अभिमुखन या समान अभिविन्यास या समान झुकाव का भाग होती है। वाइजमैन कहता है कि सामान्य संस्कृति है एक व्यापक शब्द है और इस सामान्य संस्कृति में व्यक्ति और व्यक्ति समूह के व्यवहार का तरीका शामिल होता है। इसमें व्यक्ति और व्यक्ति समूह की मान्यता शामिल है, सम्मान शामिल है, विश्वास, घृणा, भौतिक उन्नति आदि शामिल होते हैं वाइसमैन के अनुसार। देखो, राजनीतिक जो संस्कृति है ये सामान्य संस्कृति का एक अभिन्न अंग है, यानी सामान्य संस्कृति एक बड़ा या व्यापक है शब्द है और इसी का एक अंग है राजनीतिक संस्कृति, इसी का अंग है एक राजनीतिक संस्कृति। देखो, सामान्य संस्कृति में कई तरह की संस्कृतियां हो सकती हैं, आर्थिक संस्कृति, धार्मिक संस्कृति, जातीय संस्कृति, वर्गीय संस्कृति, लैंगिक संस्कृति, कई तरह की संस्कृतियां हो सकती हैं। तो इस तरह सामान्य संस्कृति का एक अंग है, अभिन्न अंग है राजनीतिक संस्कृति।
सामान्य संस्कृति की अपेक्षा राजनीतिक संस्कृति प्रगतिशील भी हो सकती है या रूढ़िवादी भी हो सकती है। यानी ये जरूरी नहीं है कि सामान्य संस्कृति प्रगतिशील है तो राजनीतिक संस्कृति भी प्रगतिशील होगी, या सामान्य संस्कृति रूढ़िवादी है तो राजनीतिक संस्कृति भी रूढ़िवादी होगी, ऐसा जरूरी नहीं है। सामान्य संस्कृति के विपरीत या तो प्रगतिशील भी हो सकती है या रूढ़िवादी भी हो सकती है राजनीतिक संस्कृति। जैसे भारत की हम बात करें तो भारत में वर्तमान जो राजनीतिक संस्कृति है वो सामान्य संस्कृति की अपेक्षा अधिक गत्यात्मक है, अधिक प्रगतिशील है। और वहीं म्यांमार, नेपाल और इंडोनेशिया इसके विलोम दृष्टांत हैं। यानी म्यांमार, इंडोनेशिया, नेपाल में सामान्य संस्कृति ज़्यादा प्रगतिशील है, जबकि राजनीतिक संस्कृति यहाँ रूढ़िवादी है। ये हो गई राजनीतिक संस्कृति और सामान्य संस्कृति का संबंध। अब राजनीतिक संस्कृति की समस्याएं देखो, राजनीतिक संस्कृति की कुछ समस्याएं भी हैं, कुछ आलोचनाएं भी की जाती हैं। जैसे कि राजनीतिक संस्कृति है ये पुराने विचारों को ही नया नाम देने का प्रयास है। ये कहा जाता है कि राजनीतिक संस्कृति है आलोचकों के द्वारा कि जो राजनीतिक संस्कृति है ये कुछ नया नहीं है, बल्कि ये पुराने विचारों को ही नया नाम देने का प्रयास है। राजनीतिक संस्कृति का न तो कोई सर्वमान्य सांस्कृतिक संकेतक निर्धारित हुआ है और न ही पद्धतियों पर कोई मतैक्य है, ये आलोचना की जाती है। एरेंड लिजफर्ट ने भी लिखा, ने लोकतांत्रिक स्थिरता को मूल्यात्मक समरसता से संबंध नहीं पाया है। अरेंज लिजफर्ट ने लोकतांत्रिक स्थिरता को मूल्यात्मक समरसता से संबंध नहीं पाया जाता है। यानी अरेंज लिजफर्ट का ये मानना है कि लोकतांत्रिक स्थिरता में राजनीतिक संस्कृति का कोई योगदान नहीं है। यानी सामान्यतः हम ये कहते हैं कि लोकतांत्रिक स्थिरता के लिए राजनीतिक संस्कृति जरूरी है, लोकतांत्रिक स्थिरता के लिए राजनीतिक संस्कृति सहभागी होनी चाहिए। तो जितनी ज़्यादा सहभागिता होगी लोकतंत्र की या राज्य व्यवस्थाओं की संस्थाओं में, गतिविधियों में लोगों की जितनी ज़्यादा भागीदारी होगी, जितनी ज़्यादा सजगता होगी, उतना ही लोकतंत्र क्या होगा, स्थिर होगा। लेकिन अरेंज लिचफोर्ड ऐसा नहीं पाते हैं। उन, ये इनका अरेंज लिचफोर्ड का मानना है कि अभिजनों की संस्थात्मक सहभागिता लोकतांत्रिक स्थिरता प्रदान कर सकती है। राजनीतिक संस्कृति के बजाय अभिजनों की संस्थात्मक सहभागिता लोकतांत्रिक स्थिरता प्रदान करती है और इसको यह सम सहकारी लोकतंत्र कहता है। जिस लोकतंत्र में अभिजनों की संस्थात्मक सहभागिता है, लोकतांत्रिक स्थिरता प्रदान करता है, ऐसे लोकतंत्र को अरेंज लिचफोर्ड सम सहकारी लोकतंत्र कहता है।
इसके अलावा बैटमैन भी लोकतांत्रिक स्थिरता और राजनीतिक संस्कृति के मध्य कार्य कारण जैसे संबंध को स्वीकार नहीं करता है। अब हम बात कर लेते हैं भारत की संस्कृति, भारत की राजनीतिक संस्कृति। हम पांच विद्वानों के अकॉर्डिंग भारत की राजनीतिक संस्कृति को देखेंगे जिन्होंने भारत की राजनीतिक संस्कृति के बारे में वर्णन किया है। उसमें पहला हम ले लेते हैं Morris Jones, W H Morris Jones. W H Morris Jones की कृति है government and politics of India, ये उन्नीस सौ चौंसठ में लिखी थी, government and politics of India. इस पुस्तक में मॉरिस जोन्स ने स्वाधीन भारत के आरंभिक दौर की राजनीतिक संस्कृति का विश्लेषण किया है। यानी आज़ादी के बाद का जो भारत था उसका जो आरंभिक दौर था उस समय की राजनीतिक संस्कृति का विश्लेषण किया है। यानी उन्नीस सौ चौंसठ में लिखी है तो उन्नीस सौ पचास सैंतालीस में भारत आज़ाद होता है, तो उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ चौंसठ के बीच की जो राजनीतिक संस्कृति है उसका वर्णन इस पुस्तक में मिलता है। इन्होंने भारतीय राजनीति की तीन भाषाओं या तीन मुहावरों की पहचान की है: आधुनिक भाषा, परंपरागत भाषा और संत सुलभ भाषा। आधुनिक भाषा, परंपरागत भाषा और संत सुलभ भाषा। तो भारत की राजनीतिक संस्कृति के अंतर्गत इन्होंने तीन भाषाओं या तीन मुहावरों की पहचान की है मॉरिस जोन्स ने, और ये तीन भाषाएं हैं आधुनिक भाषा, परंपरागत भाषा, संत सुलभ भाषा। आधुनिक भाषा की हम बात करें तो आधुनिक भाषा है ये राष्ट्र राज्य से जुड़ी भाषा है, ये राष्ट्र राज्य से जुड़ी राजनीतिक संस्थाओं का संकेत देती है। यह पाश्चात्य मूल्यों से प्रभावित है। आधुनिक जो भाषा है ये पाश्चात्य मूल्यों से प्रभावित है और इस आधुनिक भाषा का प्रयोग संविधान, संसद, अभिजनों और राष्ट्रीय मीडिया के संदर्भ में किया जाता है। तो आधुनिक भाषा का प्रयोग है संविधान के संदर्भ में, संसद के संदर्भ में, राष्ट्रीय मीडिया के संदर्भ में और अभिजनों के संदर्भ में किया जाता है। और ये जो आधुनिक भाषा है ये धर्मनिरपेक्षता, सहभागिता, कानून का शासन और सद्भाव आदि से संबंधित है। ये भाषा है धर्मनिरपेक्षता से, सहभागिता से, कानून के शासन से, सद्भाव से संबंधित है। दूसरी तरह की भाषा या मुहावरा जो पहचान किया वो है परंपरागत भाषा। और परंपरागत भाषा है ये प्राचीन समाज के ढांचे के साथ जुड़ी हुई है, ये आमजन की भाषा है। ये जो आधुनिक भाषा थी तो वो तो संसद, संविधान, अभिजन और मीडिया के संदर्भ में थी, जबकि परंपरागत भाषा ये आमजन की भाषा है, आम लोगों की भाषा है। और इस भाषा में जातिवाद, छुआछूत, संप्रदायवाद, भाषावाद, क्षेत्रवाद का प्रभाव दिखाई देता है।
जातिवाद का, भाषावाद का, क्षेत्रवाद का, संप्रदायवाद का प्रभाव इसमें दिखाई देता है। यानी भारत में इन सबका बोलबाला है आमजन में। संत सुलभ भाषा, और संत सुलभ भाषा का जो प्रयोग किया जाता है ये राजनीति की समालोचना के लिए किया जाता है, वास्तविक राजनीतिक अध्ययन के लिए नहीं किया जाता है। यानी यथार्थ व्यवहार का विवरण देने के लिए या तो परंपरागत भाषा का प्रयोग किया जाएगा या आधुनिक भाषा का, बल्कि राजनीति की समालोचना करने के लिए संत सुलभ भाषा का प्रयोग किया जाता है। यानी यह भाषा अपरिग्रह, अपरिग्रह, त्याग, अहिंसा, अध्यात्म से संबंधित है। यानी गांधी जी, विनोबा भावे, जैन प्रकाश नारायण की जो भाषा है वो इसके अंतर्गत आएगी। अगले विचारक लेते हैं माइनर वीनर। <coughs> माइनर वीनर ने भी भारत की राजनीतिक संस्कृति के बारे में अध्ययन किया है, लिखा है। इनका लेख है India two political culture, India two political culture, यानी भारत में दो राजनीतिक संस्कृतियां, भारत में दो राजनीतिक संस्कृतियां, माइनर वीनर। तो माइनर पेज इसमें गायब रह गया है, चलो वैसे बता देता हूँ। तो माइनर वीनर की हम बात कर रहे थे, माइनर वीनर, इनका लेख है India to political culture, India to political culture. ये जो लेख प्रकाशित हुआ था ये सिडनी वर्बा और लूसियन पाई की कृति में प्रकाशित हुआ था। सिडनी वर्बा व लूसियन पाई की जो कृति है political culture and political development, जो 1965 में प्रकाशित हुई थी, इसी में प्रकाशित हुआ था। लूसियन पाई की कृति political development and political culture, sorry political culture and political development, political culture and political develop, 1965 की कृति है और इसी में माइनर विनर का लेख प्रकाशित हुआ था India to political culture, India to political culture अर्थात भारत में दो राजनीतिक संस्कृतियां।
और इस लेख के अंतर्गत माइनर वीनर ने भारत में दो राजनीतिक संस्कृतियां बताई हैं। भारत में दो राजनीतिक संस्कृतियां बताई हैं। एक बताई है अभिजनवादी संस्कृति या विशिष्ट वर्गीय संस्कृति, अभिजनवादी या विशिष्ट वर्गीय संस्कृति। और दूसरी बताई है जनपुंज या जनवादी संस्कृति, जनवादी या जनपुंज संस्कृति। तो दो तरह की संस्कृतियों की बात की है, दो तरह की संस्कृतियां माइनर वीनर ने भारत में बताई है। इसमें से अभिजनवादी संस्कृति की बात करें तो सबसे पहले हम ले लें अभिजनवादी या विशिष्ट वर्गीय संस्कृति। इसके संबंध में माइनर विनर कहता है कि ये नई दिल्ली की संस्कृति है, विशिष्ट वर्गीय या अभिजनवादी संस्कृति है, ये नई दिल्ली की राजनीतिक संस्कृति है। ये जो संस्कृति है ये राष्ट्रीय नेताओं, राष्ट्रीय नेताओं, वरिष्ठ अधिकारियों, सेना के उच्च अधिकारी, सेना के उच्च अधिकारियों और अंग्रेजी भाषी बुद्धिजीवी, अंग्रेजी भाषी बुद्धिजीवियों की संस्कृति है की संस्कृति। ठीक है, तो अभिजनवादी या विशिष्ट वर्गीय संस्कृति नई दिल्ली की संस्कृति है। ये राष्ट्रीय नेताओं, वरिष्ठ अधिकारियों, सेना के उच्च अधिकारियों और अंग्रेजी भाषी जो बुद्धिजीवी हैं इनके व्यवहार में देखने को ये संस्कृति मिलती है। और दूसरी संस्कृति बताई जनवादी संस्कृति या जनपुंज संस्कृति, और ये आम जन की संस्कृति है, ये आम जन की संस्कृति है और ये स्थानीय शासन में देखने को मिलती है, ये जिलों में देखने को मिलती है, ये राजधानियों में देखने को मिलती है, राज्यों की जो राजधानियां हैं उनमें देखने को मिलती है। ठीक है, ये माइनर वीनर का वर्णन हो गया। इसके बाद में रिचर्ड एल पार्क।
रिचर्ड एल पार्क, इन्होंने भी भारत की राजनीतिक संस्कृति के बारे में वर्णन किया है। इनकी पुस्तकें इंडियाज पॉलिटिकल सिस्टम उन्नीस सौ उन्यासी में प्रकाशित हुई। इंडियाज पॉलिटिकल सिस्टम उन्नीस सौ उन्यासी में यह पुस्तक प्रकाशित हुई थी, जिसमें भारत की राजनीतिक संस्कृति के बारे में इन्होंने लिखा है। ये कहते हैं कि भारत की जो राजनीतिक संस्कृति है वो अनेक उपसंस्कृतियां भारत में पाई जाती हैं, अर्थात भारत है वो सांस्कृतिक रूप से एकान्वित देश नहीं है। भारत है वो सांस्कृतिक रूप से एकान्वित देश नहीं है। भारत में अनेक उपसंस्कृतियां पाई जाती हैं। भारत में अनेक उपसंस्कृतियां पाई जाती हैं। तो इन्होंने क्या कहा, भारत में अनेक उपसंस्कृतियां पाई जाती हैं, भारत सांस्कृतिक रूप से एकान्वित देश नहीं है। इन्होंने एक गोल्डन एज थ्योरी भी दी है। गोल्डन एज थ्योरी तो किसकी है ये गोल्डन एज थ्योरी? ये रिचर्ड एल पार्क की है। रिचर्ड एल पार्क की है गोल्डन एज थ्योरी। और ये इसमें ये कहते हैं कि प्रत्येक जो संस्कृति है वो अपने ऐतिहासिक युग की जो गाथाएं हैं, संस्कृति हैं, उसको याद करके गौरवान्वित महसूस करती है। यानी प्रत्येक जो संस्कृति है वो अपनी परंपरा से जुड़ी होती है, अपने इतिहास से जुड़ी होती है, अपनी ऐतिहासिक यादों को छोड़ती ही नहीं है, उन ऐतिहासिक यादों को या, याद करके गौरवान्वित महसूस करती है, यानी जो बीत गया है उसको गोल्डन एज मानती है। यही है इनकी गोल्डन एज थ्योरी। अगले विचारक रजनी कोठारी। रजनी कोठारी ने भी भारत की राजनीतिक संस्कृति के बारे में वर्णन किया है। इनकी पुस्तक है, एक पुस्तक है इनकी पॉलिटिक्स इन इंडिया 1970 में प्रकाशित हुई थी, और एक किस कृति है इनकी कास्ट इन इंडिया पॉलिटिक्स। तो पॉलिटिक्स इन इंडिया 1970, कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स 1970, ये दो कृतियां हैं। और इनके अनुसार भारतीय राजनीतिक संस्कृति में जातियों की मुख्य भूमिका है। तो रजनी कोठारी के अनुसार भारतीय राजनीतिक संस्कृति में जातियों की मुख्य भूमिका।
एक विचारक है फ्रांसीसी फ्रैंकल, फ्रांसीसी फ्रैंकल, इन्होंने भी भारत की राजनीतिक संस्कृति के बारे में लिखा है। और फ्रांसीसी फ्रैंकल ने कहा है कि भारत में मिश्रित राजनीतिक संस्कृति है। भारत में मिश्रित राजनीतिक संस्कृति बताई है फ्रांसीसी फ्रैंकल ने। और जो रिग्स हैं, रिग्स मिश्रित राजनीतिक संस्कृति वाले समाज को समपार्श्विक समाज कहता है। समपार्श्विक समाज, प्रिज्मेटिक सोसाइटी। तो रिग्स मिश्रित संस्कृति वाले समाज को समपार्श्विक या प्रिज्मेटिक सोसाइटी कहता है। और इस तरह के जो समाज हैं विकासशील होते हैं, संक्रांतिकालीन होते हैं, विकासशील और संक्रांतिकालीन होते हैं। तो रिग्स के अनुसार हम भारत की संस्कृति की बात करें तो रिग्स के अनुसार भारत का समाज कैसा है? समपार्श्विक समाज है, क्योंकि भारत में मिश्रित संस्कृति पाई जाती है फ्रांसीसी फ्रैंकल के अकॉर्डिंग। और मिश्रित संस्कृति वाले समाज को रिक्स कहता है समपार्श्विक समाज, जो विकासशील होते हैं, संक्रांतिकालीन समाज होते हैं। ये हो गई भारत में राजनीतिक संस्कृति। और इसी के साथ राजनीतिक संस्कृति या political culture वाला टॉपिक आपका कंप्लीट होता है। यहाँ तक कुछ नहीं समझ में आया हो तो पूछ सकते हो, और क्लियर है तो बताइए क्लियर है, ताकि हम क्लास को विराम दें। नेक्स्ट टॉपिक प्रतिनिधित्व के सिद्धांत होगा, प्रतिनिधित्व के सिद्धांत। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, सभी को धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। प्रतिनिधित्व का सिद्धांत, ओके।